Very good evening everyone. अच्छा पहले कंफर्म कर दो please, audio video okay? Am I audible clearly? आवाज आ रही है भाई सबको प्रॉपर? एक बार चैट में यस नो करके बोलो, बोल दो प्लीज। ऑडियो वीडियो ओके है ना? ओके ओके खालिद जी, शुक्रिया। तो डियर स्टार्ट करते हैं, ठीक है। थोड़ा सा, थोड़ा सा आज टेक्निकल इशू की वजह से we are running late by 8 minutes, okay. तो इसको अपन कंपनसेट करेंगे, ठीक। चलो स्टार्ट करते हैं भाई। हम्म, कौन कौन जुड़ चुके हैं हमारे साथ? इकबाल, कमल जी, एस के, विशाल, जीत, राहुल वर्मा जी, ठीक, ओके जी। तो स्टार्ट करते हैं भाई आज का लेक्चर है। सो प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने क्या स्टार्ट किया था डियर? फ्रिक्शन स्टार्ट किया था, और फ्रिक्शन अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, है ना। फ्रिक्शन का कुछ पार्ट अभी रिमेनिंग है, तो जल्दी से एक क्विक रिकैप देख लेते हैं सबसे पहले कि प्रीवियस लेक्चर में हमने फ्रिक्शन का क्या-क्या पार्ट कवर कर लिया है, और फिर वहीं से हम लोग कंटिन्यू करेंगे भाई, ओके। कल मैंने कुछ क्वेश्चंस भी दिए थे आप लोगों को करने के लिए, उन पे भी डिस्कशन करेंगे अपने। चलो तो स्टार्ट करते हैं। अच्छा, बिफोर स्टार्टिंग दिस, अगर किसी को कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो रिगार्डिंग प्रीवियस लेक्चर, तो प्लीज आस्क। किसी को अगर कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो वो पूछ सकता है भाई, अनम्यूट करके बोल सकते हो आप लोग। किसी को कोई भी डाउट हो, कोई क्वेरी हो, कुछ पूछना हो, कुछ बताना है तो अभी आप अनम्यूट करके अपने आप, ठीक है, बाय वॉइस कम्युनिकेट कर सकते हो।
Hello sir.
Yes yes,
sir एक एग्जाम में क्वेश्चन देखा था, उसमें क्वेश्चन था फ्रिक्शन के related, body actually moving in, in motion, तो which type of friction develop
friction,
between two surfaces. Sir question था, body is moving, actually moving between two surfaces.
hmm, Okay, ठीक है।
सर एक्चुअली याद नहीं रहा टू सरफेसेस था या और सरफेसेस, तो which type of friction develop.
अरे कितनी भी सर, कितनी भी सरफेसेस हो, कल की क्लास लगाई थी आपने।
हाँ हाँ जी सर।
अरे तो ये तो ये लिखा हुआ तो है
तो सर वो काइनेमेटिक फ्रिक्शन,
काइनेटिक फ्रिक्शन ही तो होगा आंसर।
हाँ हाँ सर, ये यही है सर, पूछने वाला हूँ कुछ और भी।
हाँ बोलो,
काइनेमेटिक तो पता था सर मुझे, सर उसमें काइनेमेटिक ऑप्शन में नहीं था।
तो क्या क्या था ऑप्शन में
लिमिटिंग फ्रिक्शन था और डायनेमिक फ्रिक्शन था, एक मुझे याद नहीं आ रहा, एक नन्ना अभाव था,
डियर? तो अरे यार, अभी आपने फर्स्ट क्लास लगाई थी मैकेनिक्स की,
काइनेमेटिक नहीं था। यस सर।
तो उसमें हमने डिस्कस किया था ना डिटेल में। अरे काइनेटिक डायनेमिक दोनों का मतलब तो मोशन में ही है।
समझ रहे हो?
जी सर।
ठीक है काइनेटिक और डायनामिक दोनों का मतलब ही तो मोशन है कि मोशन में जब होती है बॉडी तो हम उसका स्टडी करते हैं।
ठीक ठीक है सर।
डायनामिक में हम क्या बोलते हैं कि फोर्स एनालिसिस वाला पार्ट लेते हैं।
जी जी सर।
ठीक है तो ये अपन ने डिस्कस किया था, जो काइनेटिक को हम स्टडी करते हैं ना डियर मोशन को। काइनेटिक मतलब बॉडी इन मोशन जब बॉडी मोशन में होती है उसको स्टडी करते हैं ना टू पार्ट से स्टडी करते हैं।
जी सर।
कैसे? एक काइनेमेटिक्स काइनेमेटिक्स और एक डायनामिक तो दोनों ये Kinetic बोले या डायनामिक बोले, एक ही तो बात है।
हाँ यस सर. Dynamics. Yes yes sir yes.
dynamic वाला आंसर होगा फिर, ठीक है? तो सही कर गलत कर दिया आपने?
जी जी सर। सर डायनेमिक पहले मैं नन ऑफ अबव कर रहा था फिर डायनेमिक ही किया था।
चलो ठीक हो गया फिर तो। <laughs> एक नंबर तो पक्का हो।
हाँ सर क्योंकि लिमिटिंग और रोलिंग तो था नहीं।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। सही हो गया।
सर
हाँ जी।
सर फर्स्ट लेक्चर आपने जो स्टैटिक्स और डायनेमिक करवाया था सर ये जो आपने काइनेटिक्स और काइनामेटिक्स करवाया था ये स्टैटिक्स की ब्रांच थी ना?
हाँ जी। स्टैटिक की ब्रांच नहीं बड़ी हम कोई भी बॉडी को स्टडी करते हैं ना।
ये ये, ये ब्रांच थी उसकी डायनेमिक की ब्रांच थी।
देखो, ऐसा, अरे नहीं। जब भी हम किसी बॉडी का स्टडी करते हैं ना, किसी सब्सटेंस का स्टडी करते हैं तो वो दो पार्ट्स में कर सकते हैं हम। एक तो बॉडी रेस्ट पे होगी तो स्टैटिक होगा, जब बॉडी रेस्ट पे होगी तो स्टैटिक होगा, और एक जब बॉडी मोशन में होगी तो उसको बोलते हैं काइनेटिक, उसकी स्टडी को बोलते हैं काइनेटिक। जब बॉडी किसमें होगी? मोशन में होगी। अब काइनेटिक फर्दर टू पार्ट्स में डिवाइड है। एक काइनेमेटिक्स, काइनेमेटिक्स, काइनेमेटिक्स में हम मोशन का स्टडी करते हैं लेकिन फोर्स की बात नहीं करते हैं। मोशन की बात करते हैं लेकिन फोर्स की बात नहीं करते हैं। तो किसकी बात करेंगे? वेलोसिटी की बात करते हैं, एक्सेलरेशन की बात करते हैं। और एक पार्ट होता है डायनामिक्स। डायनामिक्स में हम किसकी बात करते हैं? मोशन की बात करते हैं, लेकिन यहाँ पे हम फोर्स का भी एनालिसिस करते हैं, पूरा फोर्स की बात करते हैं। बस यही तो है, ठीक है।
Okay sir.
हाँ जी। तो अच्छा, आज पेपर था ना आप लोगों का, चलो थोड़ी सी दो तीन मिनट बात हो जाए। तो मतलब क्या लगा आपको पेपर का लेवल देख के, कैसा था?
सर थियोरेटिकल ज्यादा था।
हाँ तो जेई के एग्जाम में थियोरेटिकल ज्यादा ही आता है। अच्छा, जो हमने फर्स्ट चैप्टर किया था वो अपना फोर्सेस वाला parallelogram law, triangular law, polygon law या वेक्टर्स, वहाँ से कोई क्वेश्चन मिला आपको?
सर सर पैरेललोग्राम लॉ का आया था एक फोर्थ क्वेश्चन.
कर दिया, ठीक है।
Sir parallel parallelogram law का नहीं था वो था उसका क्या बोलते हैं पॉलीगन लॉ का।
पॉलीगन लॉ का तो ठीक कर दिया ना।
लेकिन उसमें ऑप्शंस में पॉलीगन लॉ नहीं था पैरेललोग्राम लॉ था।
मतलब क्वेश्चन जो आपको मिला, जो आपको क्वेश्चन मिला आज एग्जाम में, मेरा बस पूछने का मकसद ये है, जो आपने क्लासेस अगर लगाई थी और जो आपको क्वेश्चन मिला तो क्वेश्चन ठीक सॉल्व हो गया ना?
जी सर।
जी सर।
हाँ बस ये है ना, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है बस कि जो यहाँ जो भी आपको पढ़ाया जा रहा है, क्या उसके, उसकी हेल्प से जितना आपको यहाँ से इंफॉर्मेशन मिल रहा है, क्या उससे, उसके रिलेटेड, उस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन हो पा रहे हैं कि नहीं हो पा रहे हैं एग्जाम के, बस ये है इंपॉर्टेंट।
जी सर।
अगर वो हो पा रहे हैं तो ठीक है, ठीक है, अगर नहीं हो पा रहे हैं तो फिर कहीं प्रॉब्लम है भाई, ठीक है। मैंने आपको कल भी ये बात बोली थी, अगर किसी को भी ये लगता है कि जितना जो चैप्टर यहाँ पे पढ़ाया गया है और उस चैप्टर के अगर आप प्रीवियस ईयर सॉल्व कर रहे हो और वो प्रीवियस ईयर अगर आपसे सॉल्व नहीं हो रहे हैं तो वहाँ पे फिर कुछ प्रॉब्लम है भाई, या तो आप, या तो अप्रोच में प्रॉब्लम है या जो यहाँ पे पढ़ाया जा रहा है उसमें प्रॉब्लम है। उस केस में आपको एक बार that is जो भी कंसर्न फैकल्टी है उनसे आपको तुरंत डिस्कस करना चाहिए वो प्रॉब्लम, ठीक है। सर उनको बताना चाहिए कि सर ये प्रॉब्लम मेरे को आ रही है, बताओ इसमें क्या करना है। क्योंकि जो भी चैप्टर जो भी टॉपिक यहाँ पे कराया जा रहा है उसके अगर 70 टू 80% क्वेश्चन प्रीवियस ईयर उसी लेवल के अगर आप कर पा रहे हो तो ठीक है, सब कुछ ठीक जा रहा है। नहीं कर पा रहे हो, लेस देन 50 कर पा रहे हो तो फिर प्रॉब्लम है। एटलीस्ट 50% से ऊपर आपको करना ही करना होना चाहिए, नहीं तो फिर आपको डायरेक्ट कंसर्न फैकल्टी से बात करनी होगी। ओके, नहीं तो फिर यहाँ पे जो आप पढ़ रहे हो फिर उसका कोई मतलब नहीं रह जाएगा। इसका मतलब आपका ट्रैक थोड़ा अलग हो चुका है, फिर डी ट्रैक हो चुके हो, दोबारा गाड़ी पटरी पे लानी पड़ेगी उसके लिए। ओके, तो इस चीज का ध्यान रखना है भाई आपको। चलो तो स्टार्ट करें फिर क्लास आज की। ओके चलो भाई स्टार्ट करते हैं फिर। एक, चलो सो डियर कल हम लोगों ने स्टडी किया था, उसका एक क्विक रिकैप देख लेते हैं, उसके बाद फिर जो क्वेश्चन थे उन पर डिस्कशन करते हैं और फिर आज फ्रिक्शन वाला पार्ट अपन कंप्लीट करके नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे भाई सेंट्रॉइड और सेंटर ऑफ ग्रेविटी की बात करेंगे, मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। चलो सो कल डियर हम लोगों ने सबसे पहले न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन की बात की थी, Newton's first law of motion, Newton second law of motion and Newton's third law of motion, ठीक है। Newton's first law of motion क्या बोलता है, बॉडी रेस्ट पे है तो रेस्ट में रहेगी, मोशन में है तो मोशन में रहेगी जब तक उस पर एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगेगा, ठीक है। सेकंड लॉ ऑफ मोशन क्या था कि जब बॉडी के ऊपर नेट फोर्स लगेगा और जिस डायरेक्शन में नेट फोर्स लगेगा उसी डायरेक्शन में बॉडी क्या करेगी, आपकी एक्सेलरेट कर जाएगी, ठीक है। और रिलेशन क्या, रिलेशन क्या होगा, net force equals to M times acceleration. ये था लीनियर मोशन के लिए। अगर बॉडी एंगुलर मोशन में है तो भाई लीनियर मोशन के लिए तो फोर्स रेस्पॉन्सिबल है और एंगुलर मोशन के लिए क्या रेस्पॉन्सिबल है, टॉर्क रेस्पॉन्सिबल है, ठीक है। तो एंगुलर मोशन के लिए क्या बोलता है Newton second law, net torque equals to rate of change in angular momentum. Okay, so जो नेट टॉर्क होगा it is equals to that is I times alpha. I क्या है यहाँ पे, मास मोमेंट ऑफ इनर्शिया, जिसकी बात हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, और अल्फा क्या है यहाँ पे, एंगुलर एक्सेलरेशन, ठीक है। ये भी Newton second law of motion ही है, बट ये एंगुलर मोशन के लिए और वो लीनियर मोशन के लिए था, F equals to M A. Angular motion के लिए I T equals to I alpha. Third law की बात की थी, action equals to equal, every action has equal and opposite reaction, ठीक है। फ्रिक्शन फिर हम लोगों ने डियर स्टार्ट किया था, फ्रिक्शन स्टार्ट किया था।
और फ्रिक्शन पे हमने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे डिस्कस किया था कि फ्रिक्शन क्या है। फ्रिक्शन हमेशा टू सरफेसेस के बीच में एक्ट करेगा, मोशन को अपोज करेगा, ठीक है। जिस डायरेक्शन में मोशन होगा या होने वाले, होने की टेंडेंसी होगी उसके अपोजिट एक्ट करेगा और प्लेन ऑफ सरफेस के पैरेलल एक्ट करेगा। ये हम लोगों ने डिस्कस किया था। फ्रिक्शन सरफेस एरिया पे डिपेंड नहीं करता है, किस पे डिपेंड करेगा? टाइप ऑफ कॉन्टैक्ट पे डिपेंड करेगा। जो दो बॉडी कॉन्टैक्ट में है उनका बीच में जो कॉन्टैक्ट है उसका टाइप कैसा है, कितना स्मूथ है कितना रफ है, उस पर डिपेंड करेगा फ्रिक्शन। ओके, और फ्रिक्शन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है नॉर्मल रिएक्शन के, ठीक है। किसके प्रोपोर्शनल होगा डायरेक्टली? नॉर्मल रिएक्शन के। नॉर्मल रिएक्शन क्या है? नॉर्मल रिएक्शन जो सरफेस लगाएगा किसके ऊपर? बॉडी के ऊपर। क्यों लगाएगा? क्योंकि बॉडी ने सरफेस के ऊपर कुछ फोर्स लगाया होगा, उसके रिएक्शन में that is surface भी बॉडी के ऊपर कुछ फोर्स एक्सर्ट करेगा, वो नॉर्मल रिएक्शन है। So normal reaction always acts perpendicular to the plane of surface. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हमने कल भी बोला था। फ्रिक्शन हमेशा सरफेस के पैरेलल लगेगा और नॉर्मल रिएक्शन हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर लगेगा। That means friction और नॉर्मल रिएक्शन में हमेशा 90 डिग्री का एंगल होगा, ठीक है। So friction force is directly proportional to normal reaction, ठीक है। ये हम लोगों ने डिस्कस किया था। और यहाँ पे मैंने आपको कुछ एग्जांपल लेके बताया था, जैसे यहाँ पे ये फोर्स पी लग रहा है तो इधर होने की, इधर मोशन होने की टेंडेंसी है ना, मोशन होने की टेंडेंसी इधर की तरफ है, तो फ्रिक्शन इसके अपोजिट आएगा इधर। ये सरफेस है भाई, ये सरफेस है, ठीक है, जिसके ऊपर बॉडी रखी हुई है, तो सरफेस के पैरेलल लगेगा, मोशन के अपोजिट लगेगा। और नॉर्मल रिएक्शन कैसे लगेगा? सरफेस के परपेंडिकुलर लगेगा, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे हमने देखा था इस बॉडी के मोशन होने की टेंडेंसी इधर है, इधर की तरफ है, तो फ्रिक्शन कैसे लगेगा? ये सरफेस है, ये सरफेस है ना जिसके ऊपर ब्लॉक रखा हुआ है, बॉडी रखी हुई है, सरफेस के पैरेलल और मोशन के अपोजिट। और नॉर्मल रिएक्शन एन ये कैसे लगेगा? That is surface के नॉर्मल, इसका नाम ही नॉर्मल रिएक्शन है, तो हमेशा ये सरफेस पे कैसे एक्ट करेगा? नॉर्मल एक्ट करेगा। ओके, ये वाला केस देख लो, यहाँ पे जो मोशन होने की टेंडेंसी है, मोशन होगा तो इस डायरेक्शन में होगा भाई, डाउनवर्ड डायरेक्शन में होगा, है ना। तो फ्रिक्शन किधर एक्ट करेगा? अपवर्ड एक्ट करेगा, मोशन के अपोजिट। ये है ना जिस सरफेस के ऊपर बॉडी रखी है, ये सरफेस है, सरफेस के पैरेलल। और नॉर्मल रिएक्शन कैसे लगेगा? सरफेस के परपेंडिकुलर। हमेशा फ्रिक्शन फोर्स और नॉर्मल रिएक्शन एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे, ये हम लोगों ने डिस्कस किया था। और फिर हमने बात की थी कि friction force is directly proportional to normal reaction. Okay, और प्रोपोर्शनैलिटी साइन रिमूव करके हम एक कांस्टेंट यूज करते हैं, उस कांस्टेंट को क्या बोलते हैं? कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। यही वो टर्म है कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो डिपेंड करता है सरफेस कि दो सरफेस के बीच कांटेक्ट कैसा है। अगर दो सरफेस के बीच कांटेक्ट बहुत स्मूथ है तो म्यू का वैल्यू लेस होगा, फ्रिक्शन कम होगा। और अगर दोनों सरफेस के बीच कांटेक्ट बहुत ज्यादा रफ है तो म्यू का वैल्यू ज्यादा होगा, फ्रिक्शन फोर्स भी ज्यादा होगा, ठीक है। फिर हमने एक ये ब्यूटीफुल एग्जांपल लेके समझा था कि फ्रिक्शन फोर्स Always not equals to mu N, friction force less than equals to mu N होता है भाई, friction force less than equals to mu N, ठीक है। इन चीजों पे हमने डिस्कशन किया था, ठीक है, ये हमने डिस्कशन किया था। दिस, दिस, दिस। अगर बॉडी रेस्ट पे है, अगर बॉडी रेस्ट पे है तो उनके बीच में जो फ्रिक्शन लगेगा उसको क्या बोलते हैं, स्टैटिक फ्रिक्शन बोलते हैं। और जब वहाँ पे हम कोफिशिएंट यूज करेंगे वो म्यू एस यूज करेंगे, कोफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन, ठीक है। अगर बॉडी मोशन में है, अगर दो सरफेसेस के बीच में रिलेटिव मोशन है तो वहाँ पे जो फ्रिक्शन एक्ट करेगा उसको क्या बोलते हैं, काइनेटिक फ्रिक्शन बोलते हैं। और वहाँ पे जो हम कोफिशिएंट यूज करेंगे वो म्यू के यूज करेंगे, coefficient of kinetic friction, coefficient of kinetic friction. और ये जो वैल्यू होगी that is mu into N, mu into N जो वैल्यू है डियर, ये फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू है। ये क्या है, फ्रिक्शन फोर्स की मैक्सिमम वैल्यू। इसको और क्या बोलते हैं, इसको लिमिटिंग फ्रिक्शन भी बोलते हैं, म्यू इंटू एन को। तो दो सरफेसेस के बीच में, बिटवीन टू सरफेसेस फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, फ्रिक्शन फोर्स मैक्सिमम कितना हो सकता है टू सरफेसेस के बीच में, that is mu S into N, mu S into N इतना हो सकता है मैक्सिमम फ्रिक्शन टू सरफेसेस के बीच में भाई। तो अगर आपको किसी भी बॉडी को मोशन में लेके आना है तो इससे ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा, तभी बॉडी मोशन में आएगी, नहीं तो वो बॉडी मोशन में नहीं आएगी। नहीं तो फ्रिक्शन क्या करेगा, मोशन को रिस्ट्रिक्ट कर देगा, है ना। फ्रिक्शन फोर्स कितना है, मैक्सिमम कितना हो सकता है, म्यू एस इंटू एन। तो बॉडी को मोशन में लाने के लिए इससे ज्यादा फोर्स आपको लगाना ही होगा, सिंपल, ठीक है। ये हम लोगों ने डिटेल में डिस्कस किया था, ठीक है। स्टैटिक फ्रिक्शन और काइनेटिक फ्रिक्शन की हमने बात की थी कि mu S is always greater than क्या होता है, म्यू के होता है, ठीक है। ये भी हम लोगों ने बात की थी। दिस, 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 ये, ये, ये हम लोगों ने बात की थी भाई, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, दिस, ये हम लोगों ने डिस्कशन किया था, इस एग्जाम्पल से इसको समझा था। ये this is a beautiful example. यहाँ पे बॉडी का मास 10 केजी है, जी का वैल्यू 10 ले लिया, तो वेट कितना एक्ट करेगा बॉडी का, 100, M into G. So normal reaction upward जाएगा भाई, नॉर्मल रिएक्शन अपवर्ड जाएगा, सरफेस के परपेंडिकुलर कितना हो गया, 100 ही हो जाएगा, एन इक्वल्स टू इसके हो जाएगा 100 के। तो पी के डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू पे हमने क्या देखा था, फ्रिक्शन फोर्स, नेट फोर्स और एक्सेलरेशन। ओके, तो यहाँ पे सबसे पहले हमने mu S into N calculate किया। म्यू एस का वैल्यू 0.5, म्यू के का वैल्यू 0.45। तो म्यू एस इंटू एन का वैल्यू कितना आया था, 50 न्यूटन। तो this 50 newton is nothing but the maximum value of friction. ये फ्रिक्शन का मैक्सिमम वैल्यू था भाई। इन सरफेसेस के बीच में, इन दोनों सरफेसेस के बीच में इतना मैक्सिमम फ्रिक्शन हो सकता है, लेकिन जरूरी नहीं है इस टाइम पे इतना हो, इतना मैक्सिमम हो सकता है, ठीक है, इतना मैक्सिमम हो सकता है। तो अगर आपने फोर्स 20 न्यूटन का लगाया तो फ्रिक्शन फोर्स कितना आएगा, क्या 50 आएगा? क्या 50 क्यों आएगा? क्योंकि फ्रिक्शन का नेचर क्या है, फ्रिक्शन तो यही चाहेगा ना कि दो सरफेस हमेशा किसमें रहे, आपस में कांटेक्ट में रहे, उनका कांटेक्ट अलग ना हो एक दूसरे से।
तो कांटेक्ट में बने रहने के लिए अगर इधर से आप 20 लगा रहे हो और इधर से भी 20 लग जाए तो बॉडी तो फिर रेस्ट पे ही रहेगी ना, कांटेक्ट मेंटेन रहेगा। तो ये फ्रिक्शन फोर्स इधर आ रहा है, अगर आपने P का वैल्यू 20 एक्सर्ट किया तो फ्रिक्शन फोर्स भी 20 आएगा, 50 नहीं आएगा। यहीं पे बहुत सारे स्टूडेंट्स गलती करते हैं। कल हमने क्वेश्चन किया था तो स्टार्टिंग में आप लोगों ने भी गलती की थी। अगर P का वैल्यू बढ़ा के 40 कर दूं तो फ्रिक्शन कितना होगा, फ्रिक्शन बढ़ के 40 हो जाएगा फिर से, है ना। फ्रिक्शन मैक्सिमम तो 50 तक जा सकता है ना, मैक्सिमम 50 तक जा सकता है। जितना P बढ़ेगा उतना फ्रिक्शन बढ़ेगा, जितना P बढ़ेगा उतना फ्रिक्शन बढ़ेगा। कब तक? जब तक P का वैल्यू 50 हो जाएगा। P आपने 50 किया, फ्रिक्शन भी 50 हो गया, तो नेट फोर्स जीरो है, जीरो है, जीरो है। अगर बॉडी पे नेट फोर्स जीरो है तो एक्सेलरेशन भी जीरो होगा। अब जैसे ही आपने P का वैल्यू 50 से बढ़ा के 65 किया सपोज, अब मैक्सिमम फ्रिक्शन कितना है बॉडी के ऊपर 50, फोर्स कितना लगा 65, तो बॉडी तो मोशन में आ गई ना भाई। मैक्सिमम फ्रिक्शन कितना लग सकता है 50, आपने कितना लगाया 65, अब बॉडी मोशन में है और जब बॉडी मोशन में होगी तो हम फ्रिक्शन के लिए ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, mu K into N, kinetic friction use करेंगे उस टाइम पे, स्टैटिक फ्रिक्शन यूज नहीं करेंगे। और म्यू के का वैल्यू 0.45 है, तो अब जो फ्रिक्शन फोर्स होगा वो थोड़ा कम हो जाएगा, कितना हो जाएगा 45 न्यूटन। डिटेल में हम लोगों ने डिस्कस किया था। अब फ्रिक्शन कितना हो गया 45 हो गया। इसके बाद आप कितना भी फोर्स बढ़ा दो फ्रिक्शन हमेशा 45 ही रहेगा, फ्रिक्शन कांस्टेंट हो गया। ओके, तो 65 external force, friction force 45, net force कितना आ गया बॉडी पे 20, तो नेट फोर्स की वजह से बॉडी एक्सेलरेट करेगी। क्या एक्सेलरेशन आएगा 2 metre per second square. Friction external force 75, friction कितना है, अब फ्रिक्शन 45 रहेगा, कितना भी फोर्स बढ़ा दो आप एक्सटर्नल, नेट फोर्स 30, बॉडी पे एक्सेलरेशन कितना आएगा 3 metre per second square, net force equals to M times acceleration. ठीक है, ये हमने डिस्कस किया था और ये हमने कर्व देखा था कि ये एक्सटर्नल फोर्स है, जैसे जैसे आप एक्सटर्नल फोर्स बढ़ाओगे वैसे वैसे फ्रिक्शन फोर्स इंक्रीज करेगा, इंक्रीज करेगा, इंक्रीज करेगा, अपनी मैक्सिमम लिमिट को रीच करेगा। मैक्सिमम लिमिट क्या है, म्यू एस इंटू एन। उसके बाद अगर आप फर्दर एक्सटर्नल फोर्स बढ़ाते हो तो फ्रिक्शन फोर्स थोड़ा सा कम होगा, कहां तक आएगा, म्यू के इंटू एन तक आएगा, और उसके बाद ये वैल्यू कांस्टेंट हो जाएगी। पी का वैल्यू आप कितना भी बढ़ाओ अब फ्रिक्शन फोर्स कांस्टेंट है, फ्रिक्शन फोर्स चेंज नहीं होगा। ये हम लोगों ने चीजें कल डिटेल में भाई डिस्कस की थी। ठीक है, सो यहाँ पे फिर हम लोगों ने क्वेश्चन किया था, मोशन स्टार्ट करने के लिए मिनिमम कितना फोर्स रिक्वायर्ड है, जितना मैक्सिमम फ्रिक्शन होगा उतना मिनिमम फोर्स लगेगा। ठीक है, फिर हमने इंक्लाइंड सरफेस वाला क्वेश्चन किया था, मोशन स्टार्ट करने के लिए मिनिमम कितना फोर्स लगेगा, यहाँ पे फ्रिक्शन तो लगेगा ही लगेगा जो मोशन को अपोज करेगा, और ये वेट का जो कंपोनेंट है एम जी साइन थर्टी, ये भी मोशन को अपोज करेगा। तो P इधर लगा रहे हैं मोशन स्टार्ट करने के लिए, तो फ्रिक्शन भी इसको अपोज करेगा, एम जी साइन थर्टी भी इसको अपोज करेगा। तो P मिनिमम कितना होगा, maximum friction plus M G sine thirty इतना होगा।
क्योंकि मोशन स्टार्ट करने के लिए आपको mg sin 30 को ओवरकम करना पड़ेगा और मैक्सिमम फ्रिक्शन को ओवरकम करना पड़ेगा। यहाँ से हम लोगों ने आंसर फाइंड किया था 75.9 न्यूटन आया था सिंपल, ठीक है। ये चीजें हमने डिस्कस की थी। एंगल ऑफ फ्रिक्शन की बात की थी भाई। एंगल ऑफ फ्रिक्शन क्या होता है? ये किस किस के बीच का एंगल है? जो फ्रिक्शन फोर्स और नॉर्मल रिएक्शन का रिजल्टेंट है आर, इसके बीच का एंगल है, रिजल्टेंट का नॉर्मल रिएक्शन के साथ जो एंगल बनता है इसको बोलते हैं हम फ्रिक्शन एंगल फाई। ओके, और ये रिलेशन हमारे पास आता है क्या? Tan phi equals to mu, tan phi equals to mu, ये हमारे पास रिलेशन आएगा, ये हमारे पास रिलेशन आता है, ठीक है भाई। और हम लोगों ने बात की थी ये रिलेशन किस कंडीशन के लिए वैलिड है, ये रिलेशन उस कंडीशन के लिए वैलिड है अगर उस कंडीशन पे जो फ्रिक्शन है, फ्रिक्शन कितना होगा, अपनी मैक्सिमम वैल्यू पे होगा, म्यू इंटू एन पे होगा। ओके, फ्रिक्शन अपनी मैक्सिमम वैल्यू पे होगा, उस कंडीशन पे ये रिलेशन क्या होगा आपका, वैलिड होगा, tan phi equals to mu. ये हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया था। उसके बाद मैंने भाई ये प्रॉब्लम दिया था आप लोगों को करने के लिए। ये प्रॉब्लम का आंसर बोलो भाई, किस किसने सॉल्व किया है, चलो देखते हैं किस किसने सॉल्व किया है, कौन कौन आंसर करेगा। ये प्रॉब्लम आपको मिला होगा डियर कल के नोट्स में, ठीक है। तो किसी ने अगर सॉल्व किया है तो इसका आंसर बोलो जरा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। आज का जो आपका एग्जाम हुआ है ना, ठीक है, वो कुछ क्वेश्चन से मेरे पास भी आए हैं उसके, तो मैंने उनका लेवल देखा है, तो उस लेवल के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन ही बनता है। इतना सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। मैक्सिमम क्वेश्चन थियोरेटिकल थे, बिल्कुल सिंपल वन लाइनर थे, मतलब वन लाइनर टाइप ज्यादा क्वेश्चन थे उसमें। मोस्टली जेई में इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं वैसे, ठीक है। लेकिन जैसे कि हमने बात की थी, जो हमारी प्रिपरेशन रहेगी वो एग्जाम के लेवल से एक स्टेप ऊपर की रहेगी भाई। तो क्योंकि देखो होता क्या है ना, एक चीज का हमेशा ध्यान रखना, सपोज हंड्रेड क्वेश्चन आएँगे एग्जाम में, हंड्रेड क्वेश्चन आएँगे, तो डियर आउट ऑफ हंड्रेड सिक्सटी क्वेश्चन तो ऐसे होंगे जो बहुत सिंपल है, जो बहुत सिंपल है, जो एक लो टू एवरेज स्टूडेंट भी सिक्सटी क्वेश्चन को सॉल्व कर लेगा। तो इन सिक्सटी क्वेश्चन में कंपटीशन नहीं है, ये तो आपको सही करने ही करने हैं। अगर आप इसमें भी गलत करोगे तो आप पहले कंपटीशन से बाहर हो, ये तो सही करोगे करोगे आप, और ये तो मैक्सिमम स्टूडेंट सही कर लेंगे जो थोड़ा सा भी पढ़ाई के टच में है। ओके, बट डियर जो नेक्स्ट फोर्टी क्वेश्चन होंगे ना, यहाँ पे अब कंपटीशन बढ़ेगा। अब इस फोर्टी में से जितने ज्यादा आप अटेम्प्ट करोगे उतना आप भीड़ से अलग हो जाओगे, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अब फोर्टी में से अगेन अगर मैं ब्रेक कर दूं इसको ट्वेंटी और ट्वेंटी, तो twenty question again moderate type के होंगे, जो न्यूमेरिकल टाइप होंगे, जो एक लाइन में फॉर्मूला लगा के सॉल्व हो जाएँगे, ठीक है। सो एटी क्वेश्चन ऐसे होंगे जो स्टूडेंट प्रिपरेशन कर रहा है वो इसको इसके अबाउट एटी के आसपास करेगा, उसके बाद डियर ट्वेंटी क्वेश्चन है, ये इसमें एक एक दो दो क्वेश्चन भी आप अगर अटेम्प्ट कर लेते हो तो आप एकदम से भीड़ से अलग हो जाते हो। तो हमेशा ये जो ट्वेंटी क्वेश्चन है ना, जिस लेवल का एग्ज़ाम है, ये उस लेवल से एक स्टेप ऊपर का होगा हमेशा twenty question. Twenty percent question हमेशा एग्ज़ाम लेवल से एक स्टेप ऊपर के आते हैं। तो अब इन ट्वेंटी परसेंट क्वेश्चन में से जितना ज़्यादा आप अटेम्प्ट कर पाओगे, उतने ही आपकी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी सिलेक्शन की। ठीक है, ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना। तो जो प्रिपरेशन है हमेशा वो एग्ज़ाम लेवल से एक स्टेप ऊपर की रखनी है भाई। ओके, तो किसने सॉल्व नहीं किया गया इस क्वेश्चन को? फिफ्टी एसके ने बताया आंसर, मेरे को लग रहा अभी सॉल्व करके बता दिया, और अब भी नहीं बता रहे हैं आप लोग, तो अब भी नहीं बता रहे हो, इतने देर में सॉल्व भी कर लेते हैं आप। क्या बोल रहे हैं? बोलते हैं कि a heavy box of mass 20 kg is pulled on a horizontal surface. ठीक है, चलो भाई सबसे पहले बना लेते हैं। A heavy box of mass 20 kg, भाई बॉक्स बना लेते हैं दिस. ये एक बॉक्स है भाई, सरफेस के ऊपर रखा हुआ है। कितना मास है इसका? इसका मास है 20 केजी। मास कितना है? 20 kg. Is pulled on a horizontal surface by applying a horizontal force. इसको हॉरिजॉन्टल फोर्स लगा के भाई पुल किया जा रहा है, हॉरिजॉन्टल फोर्स लगा के इसको पुल किया जा रहा है। ठीक है, ये यहाँ से इसके ऊपर ये पी फोर्स लगा के इसको पुल किया जा रहा है। सपोज मैंने पी फोर्स बोल दिया। If the coefficient of kinetic friction between the box and the horizontal surface is 0.25, भाई ये दे दिया है बॉक्स और सरफेस के बीच में जो काइनेटिक फ्रिक्शन है, काइनेटिक फ्रिक्शन दिया है इन्होंने सिर्फ, तो सिर्फ काइनेटिक फ्रिक्शन दिया है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बॉडी आपकी मोशन में है। ठीक है, बॉडी किसमें है? मोशन में है। Kinetic friction that is 0.25। Find the force of friction exerted by the horizontal surface on the box. तो भाई कितना फ्रिक्शन आएगा ये पूछा है, कितना फ्रिक्शन आएगा? फ्रिक्शन सबसे पहले देख लेते हैं कि किधर की तरफ आएगा। भाई मोशन इधर है तो फ्रिक्शन इधर आएगा, और अगर काइनेटिक फ्रिक्शन दिया है डियर, मतलब बॉडी आपकी मोशन में है, और अगर बॉडी मोशन में है तो फ्रिक्शन फोर्स कितना आएगा? That is mu K into N. कितना आएगा friction force? Mu K into N. खत्म हो गया क्वेश्चन। ठीक है, इसका वेट कितना लगेगा इधर? 20 टाइम्स जी, 20 इंटू जी लगेगा। नॉर्मल रिएक्शन किधर लगेगा? अपवर्ड लगेगा। वर्टिकल डायरेक्शन में फोर्स बैलेंस करोगे, एन किसके इक्वल होगा? 20 जी के इक्वल होगा। तो कितना आ गया? 0.25 इंटू ट्वेंटी इंटू जी। जी का वैल्यू अगर मैं 10 ले लूं, जी का वैल्यू, अच्छा ऐसे ही करना है आपको एग्जाम में, देखो सुनो मेरी बात, अब ये क्वेश्चन अगर एग्जाम में आएगा ना डियर, तो वहाँ पे जी का वैल्यू 9.81 लेके ही आपको ऑप्शन दिया होगा, लेकिन आप फिर भी 10 लेके सॉल्व करोगे। ठीक है, अगर आप 10 लेके सॉल्व करते हो तो आपका आंसर क्या आएगा? देखो अगर आप 10 लेके सॉल्व करते हो तो कितना आएगा? ये आएगा 200 hundred into point two five fifty newton आएगा। बिल्कुल ठीक है एसके का आंसर वेरी गुड कितना आएगा? 50 न्यूटन आएगा, है ना? लेकिन क्या 50 न्यूटन एक्चुअल आंसर है? नहीं। तो एक्चुअल आंसर 50 से थोड़ा कम होगा 49 पॉइंट समथिंग होगा। तो आप चार ऑप्शन देख लोगे ना तो 49 पॉइंट समथिंग वाला जो भी ऑप्शन होगा वो करेक्ट होगा। ठीक है? एग्जैक्ट आंसर 50 नहीं है, क्योंकि जी का वैल्यू तो 9.81 है। यहाँ पे तो हमने 10 पुट किया है ना, ठीक है? 9.81 तो 10 से कम है तो एक्चुअल वैल्यू जो आएगी वो 49 पॉइंट समथिंग 8 समथिंग आएगी करके, और 49.9 समथिंग तो वह, ठीक है? तो 50 से जो भी थोड़ा सा कम 49 पॉइंट समथिंग वाला आंसर होगा, वो करेक्ट आंसर होगा। इस तरह से होल फिगर में करके सॉल्व कर लो, और जो आपको लग रहा है कि इस, जो एक्चुअल आंसर इससे थोड़ा कम होगा तो कम वाले ऑप्शन पे जाओ, ज़्यादा होगा तो ज़्यादा वाले ऑप्शन पे जाओ, ठीक है? क्योंकि फ्री हैंड से तो कैलकुलेशन ऐसे ही करोगे ना। अब 9.81 से मल्टीप्लाई करने लग जाओगे वहाँ पे तो उसी में एक मिनट खराब हो जाएगा। ऐसे नहीं करना है ना एग्ज़ाम में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। अब बॉडी वेइंग 100 न्यूटन, बॉडी का वेट कितना दिया हुआ है भाई? 200 न्यूटन। बॉडी का वेट कितना है? 200 newton is just on the point of moving, just on the, just on the point of moving, just उस पॉइंट पे कि भी मूव स्टार्ट हो जाएगा वहाँ पे मोशन, मोशन जस्ट स्टार्ट होने वाला है, ये बोला है उसने, ठीक है। Moving up the plane by a force of 40 newton. अच्छा ये मिस्टेक है भाई, इस 40 न्यूटन को कट करके, 40 न्यूटन को कट करके ना यहाँ पे 100 न्यूटन कर लो, 40 न्यूटन को कट करके यहाँ पे 100 न्यूटन कर लो, इससे करेक्ट आंसर नहीं आएगा। 40 न्यूटन कट करके यहाँ पे कितना कर लो, 100 न्यूटन कर लो, 100 100 newton acting parallel and up the plane. क्या बोलते हैं हमें, सबसे पहले फिगर ड्रॉ कर लेते हैं। देखो ये बोल रहे हैं कि ये एक सरफेस है डियर जो इंक्लाइंड है 15 डिग्री के एंगल पे, सरफेस इंक्लाइंड है 15 डिग्री के एंगल पे, और इस सरफेस पे एक ब्लॉक प्लेस किया हुआ है, एक बॉडी को प्लेस किया हुआ है इस तरह, इस सरफेस पे इस बॉडी को प्लेस किया हुआ है। कितने एंगल पे है भाई, कितना एंगल दिया हुआ है? एंगल दिया हुआ है 15 डिग्री। एंगल कितना दिया हुआ है? 15 डिग्री दिया हुआ है, ठीक है। और ये बोल रहे हैं कि 100 न्यूटन का फोर्स सरफेस के पैरेलल और अप, अपवर्ड एक्ट कर रहा है। 100 न्यूटन का फोर्स सरफेस के पैरेलल एक्ट कर रहा है और अपवर्ड एक्ट कर रहा है इस तरह से, ठीक है। ये एक्ट कर रहा है भाई 100 न्यूटन।
Find the coefficient of friction if inclination of plane is 15 degree. तो यहाँ पे म्यू का वैल्यू कितना होगा दोनों सरफेस के बीच में डियर ये बताना है। 100 न्यूटन का फोर्स इधर लग रहा है और मोशन का डायरेक्शन इधर ही लोगे, मोशन का डायरेक्शन इधर ही लोगे, इधर नहीं लोगे। क्यों नहीं लोगे? इसने बोला है बॉडी का वेट 200 न्यूटन है, is just on the point of moving up. ये इधर की तरफ मोशन स्टार्ट होने वाला है, तो टेंडेंसी किधर है मोशन की? इधर है। तो मोशन इधर ही लोगे तो फ्रिक्शन किधर आ जाएगा? इधर आएगा फ्रिक्शन, ये आएगा फ्रिक्शन फोर्स इधर। बॉडी का वेट कितना है? बॉडी का वेट 200 न्यूटन, 200 किधर की तरफ एक्ट करेगा? 200 एक्ट करेगा, दैट इज डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ये आएगा 200। अब आपको पता है क्या करना है, इसको क्या करेंगे हम रिजॉल्व कर लेंगे किधर। अच्छा नॉर्मल रिएक्शन किधर आएगा? नॉर्मल रिएक्शन आएगा सरफेस के नॉर्मल, सरफेस के नॉर्मल एक्ट करेगा वही नॉर्मल रिएक्शन, ये आएगा नॉर्मल रिएक्शन इधर एन। तो 200 को रिजॉल्व कर लेंगे भाई, एक तो ये आएगा कंपोनेंट 200 का और एक ये कंपोनेंट आएगा। और कल ही मैंने बात की थी, बताया था अगर ये एंगल 15 डिग्री है तो ये वाला एंगल भी 15 होगा। ये एंगल अगर 15 है तो ये वाला एंगल भी कितना होगा? ये वाला एंगल भी 15 डिग्री होगा। अगर ये एंगल 15 डिग्री है तो ये कितना हो गया? 200 का ये वाला कंपोनेंट कितना हो गया जिसके साथ एंगल वो कॉस 200 कॉस 15, और ये कंपोनेंट कितना हो गया? 200 साइन 15, 200 साइन 15। चीजों को बैलेंस कर लो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल में, एक तो इस डायरेक्शन में बैलेंस कर लो, एक इस डायरेक्शन में बैलेंस कर लो, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, है ना। एन कितना आएगा इधर, इसको बैलेंस करेंगे तो एन कितना आएगा इधर से, n equals to 200, 200 cos 15, n equals to 200 cos 15। इधर बैलेंस करेंगे तो क्या आएगा, इधर बैलेंस करेंगे तो क्या आएगा भाई देखो, 100 equals to, 100 equals to 200 sine 15, 200 sine 15 plus friction force, plus friction force. Friction भी तो इधर ही है। फ्रिक्शन की कौन सी वैल्यू आएगी? फ्रिक्शन यहाँ पे मैक्सिमम फ्रिक्शन आएगा भाई, ये ध्यान रखना। फ्रिक्शन यहाँ पे मैक्सिमम लेंगे। मैक्सिमम क्यों लेंगे? क्योंकि मोशन जस्ट स्टार्ट होने वाला है। फ्रिक्शन अपनी मैक्सिमम लिमिट तक पहुँच चुका होगा क्योंकि मोशन जस्ट स्टार्ट होने वाला है, लास्ट बिल्कुल वर्ज पे स्टार्ट होने के, तो फ्रिक्शन अपनी मैक्सिमम लिमिट पे होगा। ठीक है, कितना होगा? 100 plus, sorry, 100 equals to 200 sine 15 plus mu into N. Maximum friction कितना होगा? म्यू इंटू एन। एन का वैल्यू यहाँ से आप पुट कर लेंगे भाई, तो कितना आएगा? 100 equals to 200 sine 15, 200 sine 15 plus mu into 200 cos 15 200 cos 15 इस इक्वेशन को सॉल्व करो और इस इक्वेशन को सॉल्व करके म्यू का वैल्यू फाइंड कर लो भाई। इस इक्वेशन में एक ही अननोन है म्यू इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे और म्यू का वैल्यू फाइंड करेंगे और जब इसको आप सॉल्व करोगे डियर म्यू का वैल्यू आएगा 0.25 0.25 म्यू का वैल्यू आएगा 0.25 ठीक है? बोलो भाई, इसमें किसी को डाउट कोई क्वेरी है तो बोलो। इस क्वेश्चन में किसी को कोई डाउट कोई क्वेरी कुछ नहीं समझ में आया तो बोलो भाई। ये सबको क्लियर है ना? भाई यस और नो बता दिया करो एक बार कमेंट में ना, ठीक है? चैट बॉक्स में यस और नो डाल दिया करो एक बार। अगर क्लियर है तो यस ये सबको क्लियर है? चलो ठीक है ओके रिपीट अगेन अरे which part इसमें क्या पूछा है? हमने बैलेंस किया है ना फोर्स को। सिंपल देखो एन तो किसके इक्वल होगा? ये हमने, ये वाला काम तो हमने कल भी किया था ना, ये सरफेस है। सरफेस के ऊपर ये ब्लॉक रखा हुआ है, देखो ध्यान से। सरफेस के ऊपर ये ब्लॉक रखा हुआ है। ये ब्लॉक का वेट लग रहा है डब्ल्यू यहाँ पे। कितना है? 200 200 इसको कंपोनेंट कर लेंगे, एक कंपोनेंट इधर आएगा, एक कंपोनेंट इधर आएगा। ये एंगल कितना है? ये एंगल 15 डिग्री है। तो ये कंपोनेंट कितना हो गया? 200 कॉस 15 जिसके साथ एंगल होता है ना, वो कंपोनेंट कॉस होता है और दूसरे वाला कंपोनेंट साइन होगा ऑलवेज ये कंपोनेंट कितना होगा? ये कंपोनेंट होगा 200 साइन 15 200 साइन 15 ठीक है? ये किया हमने। नॉर्मल रिएक्शन किधर लगेगा भाई? सरफेस के नॉर्मल लगेगा ना नॉर्मल रिएक्शन तो ये इधर लगेगा नॉर्मल रिएक्शन ऐसे एन ठीक है? इधर से आप देख लो, ये एन किसके इक्वल है? एन तो 200 कॉस 15 के इक्वल है ना। एन किसके इक्वल है? 200 कॉस 15 ठीक है? इस डायरेक्शन में अगर फोर्सेस को बैलेंस करोगे तो एन किसको बैलेंस कर रहा है? 200 कॉस 15 को बैलेंस कर रहा है ना। ठीक है? और ये इधर की तरफ़ लग रहा है 100 न्यूटन इधर की तरफ़ लग रहा है 100 न्यूटन ओके अगर इधर की तरफ़ 100 है और ये बोल रहा है बॉडी इधर की तरफ़ मूव होने वाली है तो इधर लगेगा फ्रिक्शन फ्रिक्शन फोर्स इधर लगेगा। और इस डायरेक्शन में अगर फोर्स बैलेंस करेंगे, क्या बोल रहा है? मोशन जस्ट स्टार्ट होने वाला है। मोशन जस्ट स्टार्ट होने वाला है अभी। इसका मतलब क्या है? 100 न्यूटन अभी इसके प्लस इस वाले फ्रिक्शन फोर्स प्लस 200 साइन 15 इसके इक्वल है ना 100 न्यूटन। इन दोनों फोर्स ने मिलकर 100 न्यूटन को बैलेंस किया हुआ है। अभी जस्ट इस पॉइंट पे मोशन स्टार्ट ही होने वाला है।
तो यहाँ पे 100 किसके इक्वल है? 200 sine 15 plus friction force. Friction force कौन सा? Mu into N. Friction force की मैक्सिमम वैल्यू लेंगे क्योंकि motion just about to start है, है ना, motion just about to start है, दैट मींस फ्रिक्शन अपनी मैक्सिमम वैल्यू पे पहुँच गया है। तो ये 100 इक्वल्स टू किसके आएगा? 200 sine 15 plus friction force. 100 equals to 200 sine 15 plus friction force. Friction force का वैल्यू पुट करेंगे म्यू इंटू एन, एन का वैल्यू पुट करेंगे 200 कॉस 15, यहाँ पे ये पुट किया, यहाँ से सॉल्व करेंगे तो म्यू आ जाएगा। हेलो, ओके, ठीक है। सो चलो भाई, ये वाला क्वेश्चन किया किसी ने सॉल्व? ये वाला भी नहीं किया होगा भाई। इस वाले को आप सॉल्व करोगे खुद से, ठीक है, तभी मैं डिस्कस करूँगा, ऐसे मैं डिस्कस नहीं करूँगा क्वेश्चन। अगर आप लोगों ने सॉल्व नहीं किया होगा तो मैं डिस्कशन नहीं करूँगा भाई। डिस्कशन का फायदा तभी है अगर आप ट्राई करो ना पहले खुद से। वही फिर वही बात आ गई, मैं तो करवा ही दूँगा, मेरे को करवाना होता है मैं तो कल ही करवा देता ना, लेकिन प्रैक्टिस तो आपको करना है, एग्जाम आपको लिखना है, मेरा थोड़ी एग्जाम है। जब तक आप खुद से प्रैक्टिस नहीं करोगे, मैं तो यहाँ पे 50 क्वेश्चन करवा दूँगा, लेकिन उससे कोई मतलब थोड़ी है जब तक आप खुद से प्रैक्टिस नहीं करोगे। इसको भाई खुद से ट्राई करोगे। बस यहाँ पे मैं एक चीज आपको हिंट दे देता हूँ। हिंट क्या है, जब भी कोई पुली लगती है ना, पुली है तो पुली के बहुत साइड में टेंशन हमेशा सेम रहेगा, चाहे एक इधर से ऐसे जा रहा है, एक इधर से ऐसे जा रहा है, ये यहाँ पे दोनों तरफ जो टेंशन आएगा वो सेम आएगा पुली के हमेशा, चाहे कैसा भी, कैसा भी सिचुएशन हो, एक ऐसे जा रहा है, एक ऐसे जा रहा है, ठीक है। तो पुली के दोनों साइड में टेंशन हमेशा क्या आएगा, सेम आएगा। इधर से इसका वेट एक्ट करेगा डाउनवर्ड एमजी, यहाँ पे इसका टेंशन लगेगा टी, ठीक है। ये इधर की तरफ इसके जाने की टेंडेंसी होगी, इधर की तरफ, ये इसको इधर की तरफ खींचेगा अपनी तरफ, ये इसको इधर की तरफ जाएगा। मोशन होने की जो टेंडेंसी है यहाँ पे वो ये है, ये होगा मोशन होने की टेंडेंसी। फ्रिक्शन किधर आएगा, फ्रिक्शन आएगा इधर, फ्रिक्शन इधर आएगा, यहाँ पे टेंशन आएगा इधर की साइड, ओके। और ये वाला टेंशन, ये वाला टेंशन टी और ये वाला टेंशन टी दोनों सेम होगा, क्योंकि पुली के दोनों साइड में टेंशन हमेशा सेम रहेगा। ध्यान रखना, कैसा भी क्वेश्चन हो, कहीं पे भी अगर पुली लगी हुई दिख गई तो पुली के दोनों साइड में टेंशन हमेशा सेम रहेगा। इकबाल का आंसर आया point four K G, very good Iqbal, very good. I think four K G है शायद, चेक कर, हो सकता है पॉइंट फोर हो, I am not very much sure, four या पॉइंट फोर में से आंसर है, लेकिन वेरी गुड।
ट्राई कर लेना। भाई क्वेश्चन देखने में लग रहा है पूरी लग गई है, लग गई, एक ही लाइन में सॉल्व हो जाएगा। चलो भाई आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं एंगल ऑफ रिपोज। अब इसको समझो, अब समझते हैं भाई आगे। चलो angle of repose, angle of repose किसको बोल रहे हैं समझो, क्या होता है एंगल ऑफ रिपोज, है ना। देखो angle of repose is nothing but the this angle of inclination. ये जो एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन है ना सरफेस का, एंगल ऑफ रिपोज तभी पिक्चर में आएगा जब आपका बॉडी किसी इंक्लाइंड सरफेस पे प्लेस्ड है। जब बॉडी किसी इंक्लाइंड सरफेस पे प्लेस्ड होगा तभी एंगल ऑफ रिपोज पिक्चर में आएगा, नहीं तो एंगल ऑफ रिपोज पिक्चर में नहीं आएगा। बोलते किसको एंगल ऑफ रिपोज? देखो भाई इस बात को समझो। सपोज मैं एक मिनट को कुछ मैं लेके आता हूँ ना इधर, इधर दिस ये आ गया मेरे पास, और मैं अगर कोई एक ब्लॉक ले लूं, हम्म, ये देखो, चलो भाई ये एक सरफेस है, देखो ध्यान से, ये सरफेस है, ये कोई सरफेस है, ठीक है, ये भी हॉरिजॉन्टल सरफेस है, ये इसको मैं इधर रखता हूँ ब्लैक पे, यहाँ पे ज्यादा दिखेगा अच्छा, ये सरफेस है हॉरिजॉन्टल। अब इस सरफेस के ऊपर डियर अगर मैं ये कोई भी ये प्लेस कर दूं ब्लॉक, इस सरफेस के ऊपर मैंने क्या किया, ब्लॉक प्लेस किया, अभी तो हॉरिजॉन्टल है, अब मैं धीरे धीरे इसको इंक्लाइन करूंगा, इसको एंगल दूंगा, देखो भाई इसको एंगल दूंगा, एंगल दूंगा, धीरे धीरे मैं इसको इंक्लाइन कर रहा हूं, इंक्लाइन कर रहा हूं, अभी तक ये नीचे नहीं गिर रहा है, नीचे नहीं गिर रहा है, इंक्लाइन कर रहा हूं, मैं इंक्लिनेशन बढ़ा रहा हूं, धीरे धीरे इंक्लिनेशन बढ़ा रहा हूं, बढ़ा रहा हूं, इंक्रीज कर रहा हूं, इंक्लिनेशन इंक्रीज कर रहा हूं, इंक्रीज कर, ये गया। बस वो इंक्लिनेशन जहां पे जस्ट मोशन स्टार्ट होना था, वो इंक्लिनेशन सरफेस का वो इंक्लिनेशन जहां पे जस्ट मोशन स्टार्ट होना था, उस इंक्लिनेशन को हम बोलते हैं, उस एंगल को बोलते हैं एंगल ऑफ रिपोज। क्या बोलते हैं उसको? Angle of repose. तो angle of repose is nothing but the angle of inclination of surface. That angle of inclination of surface where body is just about to slip, where body is just about to slip, मतलब मोशन जस्ट स्टार्ट होने वाला है भाई। Okay, so this is the angle, ये बुक की डेफिनेशन दिखा रहा हूं। This is the angle, this is the angle, this is the angle where the block begins to move at constant velocity. भाई ये वो एंगल है जहां पे ब्लॉक जस्ट स्टार्ट करेगा मोशन, जस्ट मोशन स्टार्ट करेगा, मूव होना इधर स्टार्ट करेगा, ये वो एंगल ऑफ इंक्लिनेशन है, इसको बोलते हैं angle of repose. Okay, so यहां पे मैं लिख रहा हूं, ये तो बुक की डेफिनेशन है, अपने समझने के लिए लिख रहा हूं बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में कि angle of repose, angle of repose is that is that angle of inclination, is that angle of inclination, is that angle of inclination at which at which body is just is just about to start motion, body just about to start motion. वो एंगल ऑफ इंक्लिनेशन है सरफेस का जहाँ पे बॉडी जस्ट मोशन को स्टार्ट करने वाला, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं? एंगल ऑफ रिपोज बोलते हैं भाई। क्या बोलते हैं उसको? एंगल ऑफ रिपोज बोलते हैं, ठीक है, ओके। ये एंगल ऑफ रिपोज की वैल्यू कितनी होती, कितनी है आखिर? आखिर ये एंगल ऑफ रिपोज का वैल्यू होता कितना है, ये पूछ लेंगे एग्जाम में तो, तो कितना होगा, चलो भाई देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले डियर, अगर मैं अगेन इस डायरेक्शन में फोर्स बैलेंस करता हूं, इस डायरेक्शन में, तो एन किसको इक्वेट करेगा? एम जी कॉस अल्फा को, अगेन जो हमने पहले देखा अभी थोड़ी देर पहले। तो यहाँ से क्या आएगा देखो, अगर मैं वर्टिकल डायरेक्शन में फोर्स बैलेंस करता हूं, भाई इसको वर्टिकल डायरेक्शन बोल रहा हूं, ध्यान रखना, इसको वर्टिकल डायरेक्शन बोल रहा हूं और इसको हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन बोल रहा हूं। अगर इस डायरेक्शन में फोर्स बैलेंस करते हैं तो नेट फोर्स जीरो आएगा ना इस डायरेक्शन में, क्योंकि इस डायरेक्शन में तो बॉडी मोशन में नहीं है ना डियर, मोशन में नहीं है तो नेट फोर्स जीरो आएगा। तो क्या आएगा? N equals to, N equals to M G cos alpha, N equals to M G cos alpha, N equals to M G cos alpha आएगा, ठीक है, ठीक है। इस डायरेक्शन में अगर मैं फोर्सेस को बैलेंस करता हूं हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, ठीक है, यहाँ पे भी अभी फोर्सेस बैलेंस है, body just about to start है ना, जस्ट अबाउट टू स्टार्ट, ठीक। सो इस डायरेक्शन में फोर्स बैलेंस करेंगे तो क्या आएगा? That is इधर होगा मोशन, अगर होगा तो इधर होगा, तो इधर फोर्स आएगा डियर, ये आएगा फ्रिक्शन फोर्स इधर, तो फ्रिक्शन फोर्स कितना आएगा इधर? M G sine alpha, M G sine alpha. और फ्रिक्शन फोर्स का वैल्यू क्या पुट करेंगे यहाँ पे? Mu into N. Friction force का वैल्यू करेंगे mu into N equals to M G sine alpha, because क्योंकि body is just about to start है, ठीक है, body just about to start है, इस पॉइंट से मोशन स्टार्ट हो जाएगा तो फ्रिक्शन अपनी मैक्सिमम वैल्यू पे होगा। तो फ्रिक्शन का हमने वैल्यू पुट किया म्यू इंटू एन, यही फ्रिक्शन का मैक्सिमम वैल्यू होता है भाई। एन का वैल्यू क्या है? एम जी कॉस अल्फा, तो एन की जगह M G cos alpha put कर दो, mu into M G cos alpha, M G cos alpha equals to M G sine alpha. भाई चेक कर लो, चेक कर लो, क्या बेहतरीन रिलेशन आने वाला है यहाँ पे, ओके। और यहाँ पे लिखा भी है it is the most practical way to finding the mu. इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है? एंगल ऑफ रिपोज को हम क्यों यहाँ पे अलग से पढ़ रहे हैं? क्या इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस है कि एंगल ऑफ रिपोज की हेल्प से म्यू का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं भाई। ओके, सो एमजी से एमजी उड़ गया, तो म्यू क्या है? म्यू इक्वल्स टू इधर साइन अल्फा इधर कॉस अल्फा है, sine alpha upon cos alpha क्या हो गया? Tan alpha.
और आपको ये भी तो पता है कि म्यू का वैल्यू क्या होता है, म्यू इक्वल्स टू, ये तो हमने कल ही पढ़ा था, mu equals to tan phi. Phi क्या है? फ्रिक्शन एंगल है ना। So mu equals to tan phi. तो म्यू की जगह हमने क्या पुट किया? Tan phi. Tan phi equals to tan alpha. यहां से डियर क्या रिलेशन आ गया? Phi equals to alpha. <laughs> Phi equals to alpha. मतलब, मतलब ये कि एंगल ऑफ रिपोज और एंगल ऑफ फ्रिक्शन या फ्रिक्शन एंगल दोनों का जो मैग्नीट्यूड है वो सेम ही रहेगा। दोनों का जो मैग्नीट्यूड है वो क्या रहेगा? सेम ही रहेगा। देखो मैं बताता हूं आपको क्या होगा भाई, ध्यान से देखो। हाँ, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम ही रहेगा। ये सपोज कोई भाई सरफेस है, इंक्लाइंड की गई है, इस पे कोई ब्लॉक प्लेस किया है, ठीक है। अभी ध्यान से देखना जरा, ध्यान से देखना। सो, क्या बोल रहा हूं, ये बोल रहे हैं कि इसका ये वेट आएगा इधर डब्लू, ठीक है, इधर वेट आएगा डब्लू, इधर वेट का कंपोनेंट आएगा। अगर ये एंगल अल्फा है, ये क्या आएगा? W sine alpha, W sine alpha. और इधर का जो कंपोनेंट होगा ये क्या होगा? W cos alpha, W cos alpha, because ये एंगल तो अल्फा है। ऊपर की तरफ आएगा नॉर्मल रिएक्शन एन, और इधर की तरफ होगा फ्रिक्शन फोर्स एफ। ये होगा ना ऐसे, फ्रिक्शन फोर्स आएगा ये, इधर फ्रिक्शन फोर्स होगा। सो नॉर्मल रिएक्शन है भाई, ध्यान से देखना जो बोल रहा हूं। नॉर्मल रिएक्शन ये रहा, फ्रिक्शन फोर्स ये रहा, ऑलवेज दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर यहाँ पे है, ठीक है। अब इन दोनों के बीच क्या आएगा? इसका रिजल्टेंट, ये आएगा ना रिजल्टेंट आर। ये किसका रिजल्टेंट है? फ्रिक्शन फोर्स और नॉर्मल रिएक्शन का रिजल्टेंट है। जो रिजल्टेंट नॉर्मल रिएक्शन के साथ जो एंगल बनाएगा इसको क्या बोलते हैं? फ्रिक्शन एंगल फाई। क्या बोलते हैं इसको? फ्रिक्शन एंगल फाई, ठीक है। दोबारा बता रहा हूं भाई, इसको क्या बोलते हैं? इसी को बोलते हैं ना फ्रिक्शन एंगल। ध्यान से देखना। तो क्या था हमारे पास? ये एक सरफेस था, सरफेस अभी हॉरिजॉन्टल है, इसके ऊपर मैंने ये ब्लॉक प्लेस किया। तो धीरे धीरे हम क्या कर रहे हैं भाई, धीरे धीरे क्या कर रहे हैं, इसको मैं इंक्लाइन कर रहा हूं, इंक्लाइन कर रहा हूं, इंक्लाइन कर रहा हूं। तो एक पॉइंट आएगा यहाँ पे जहां पे just motion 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 motion, ये जहां पे जस्ट मोशन स्टार्ट, ये जो एंगल बनेगा ना, ये हॉरिजॉन्टल से जितना इंक्लाइंड हुआ है, ये है एंगल ऑफ रिपोज। और ये एंगल ऑफ रिपोज है ना, ये एग्जैक्टली फ्रिक्शन एंगल के इक्वल निकल के आएगा। एग्जैक्टली किसके इक्वल होगा मैग्नीट्यूड में? फ्रिक्शन एंगल के इक्वल होगा, ठीक है। किसके इक्वल होगा? फ्रिक्शन एंगल के इक्वल होगा। सो एक चीज ध्यान रखना भाई, angle of repose एंगल ऑफ रिपोज ये हमने प्रूव किया है ना अभी, ये तो हमने प्रूव किया है कि एंगल ऑफ रिपोज किसके इक्वल है, फ्रिक्शन एंगल के इक्वल है। Phi equals to alpha. Angle of repose, angle of repose equals to friction angle, equals to friction angle. ये दोनों क्या होंगे, सेम होंगे। ओके, और एंगल ऑफ रिपोज क्या है, it is nothing but angle of inclination ही तो है ये, क्या है, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन। लेकिन ये किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पे है बस एंगल ऑफ इंक्लिनेशन। ये वो एंगल ऑफ इंक्लिनेशन है जहां पे मोशन जस्ट स्टार्ट हो जाएगा, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन। ठीक है भाई, ये बहुत पूछते हैं एग्जाम में, ठीक है, एग्जाम में बहुत पूछते हैं एंगल ऑफ रिपोज के बारे में। थियोरेटिकल क्वेश्चन यहाँ से वही वन लाइनर टाइप बनता है ऑब्जेक्टिव। इसमें किसी को कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो, कुछ नहीं समझ में आया तो बोलो भाई। इसमें किसी को कोई भी डाउट हो, कोई क्वेरी हो, कुछ भी चीज ऐसी जो नहीं समझ में आई है तो बोलो। ये क्लियर है सबको? यस और नो बता देना एक बार। ओके ठीक है, ओके थैंक यू। ये होगी बात किसकी, एंगल ऑफ रिपोज की, ठीक है। अरे थैंक यू आ गया है तो अभी से <laughs> अभी से थैंक यू आ गया था, अभी कहा थैंक यू कर देंगे इतनी जल्दी, ठीक है। चलो एक चीज और देखते हैं जिसको अपन बोलते हैं क्या भाई, ध्यान से देखना, कोन ऑफ फ्रिक्शन। क्या बोलते हैं, कोन ऑफ फ्रिक्शन। अब ये कोन ऑफ फ्रिक्शन क्या है, कोन ऑफ फ्रिक्शन भाई ध्यान से देखो, बिल्कुल ध्यान से देखना है। इसके लिए मैं क्या करता हूं, एक काम करते हैं, मेरे को ना सरफेस दूसरा चाहिए होगा, मैं देख कोई एक रफ सरफेस लेके आता हूँ ढूंढ के आप लोगों के लिए ना, एक रफ सरफेस ढूंढ के लाता हूँ, और इस पे रखने के लिए कोई ऑब्जेक्ट भी चाहिए अब मेरे को, ऑब्जेक्ट भी ढूंढ के लाता हूँ। यार ऑब्जेक्ट रिस्की ले लिया मैंने, ईयरफोन का ये ले लिया, कोई सस्ता सा ऑब्जेक्ट नहीं मिल रहा है। चलो देखते हैं, ट्राई करते हैं, गिरेगा नहीं, ठीक है भाई। देखो ध्यान से देखो, ये है, ठीक है, ये कोई सरफेस है, ये सरफेस है, प्लेन सरफेस है, इसके ऊपर ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट मैंने प्लेस कर दिया सरफेस। अब सपोज यहाँ पे मैंने एक ये वर्टिकल यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर दी, ठीक है, इमेजिनरी लाइन, या मैंने यहाँ पे कोई स्टिक लगा दी सपोज, क्या कर दिया कि मैंने इसके ऊपर क्या किया, अज्यूम करो, अज्यूम करो मैंने इसके ऊपर क्या कर दिया, एक स्टिक लगा दिया ऐसे स्टिक, ठीक है। अब इसको क्या किया गया, इसको अब यहाँ पे ऐसे प्लेस किया मैंने प्लेन सरफेस।
ठीक है? अब क्या कर रहा हूँ मैं, इसको इंक्लाइन कर रहा हूँ, सरफेस को मैं क्या कर रहा हूँ, इंक्लाइन कर रहा हूँ, सरफेस को इंक्लाइन कर रहा हूँ और इंक्लिनेशन बढ़ा रहा हूँ, बढ़ा रहा हूँ, बढ़ा रहा हूँ और एक पॉइंट पे आके ये स्लाइड हो गया, एक पॉइंट पे आके मोशन स्टार्ट हो गया। जिस पॉइंट पे आके मोशन स्टार्ट हुआ, जिस पॉइंट पे आके ये क्या हुआ, मोशन स्टार्ट हुआ है, वो जो स्टिक थी ऐसे, वो ऐसे बन गई होगी, ऐसे चली गई होगी ना स्टिक, इधर ऐसे चली गई होगी। समझ पा रहे हो बात? अरे भाई समझ पा रहे हो कि नहीं? ये अगर मेरा ये था ना बॉडी, इसमें मैंने ऐसे स्टिक लगाया, ठीक है, तो ये स्टिक ऐसे चली गई, तो ये कुछ एंगल बना होगा ना, समझ रहे हो? इस इनिशियली ये थी स्टिक, देखो ये स्टिक लगी हुई थी ऐसे इनिशियली, ओके। अब जैसे इसको इंक्लाइन कर रहा हूँ, इंक्लाइन कर रहा हूँ, तो ये, ये भी इंक्लाइन हो रही है ना, तो जो इनिशियल के साथ इसने जो एंगल बनाया, कब, जिस टाइम पे ये जस्ट स्लाइड होना स्टार्ट हुआ, वो एंगल, क्या वो कोन ऑफ फ्रिक्शन, क्या वो एंगल ऑफ रिपोज नहीं है क्या? क्या वही एंगल ऑफ रिपोज है? ये बात सबको समझ में आ रही है? यस और नो बता देना भाई, तभी आगे चलूँगा। वही तो एंगल ऑफ रिपोज हो जाएगा। बोलो भाई, ये बात समझ आ रही है सबको? ठीक है, तो जो, जो देखो भाई ध्यान से, जो इंक्लिनेशन सरफेस का होगा ना हॉरिजॉन्टल के साथ, वही इंक्लिनेशन इस वर्टिकल का होगा इसके साथ, ठीक है, जिस, जितने एंगल पे ये स्लाइड होगा वो सेम होगा एंगल ऑफ इंक्लिनेशन यहाँ पे, ओके। ये भी क्या है आपका एंगल ऑफ रिपोज अल्फा ही होगा, ठीक है। अब ध्यान से देखो, अगर मैं इसको, अगर मैं इसको इस डायरेक्शन में इंक्लाइन, इस डायरेक्शन में इंक्लाइन करता हूं, इधर स्लाइड हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं इसको इस डायरेक्शन में इंक्लाइन करता हूं, इधर स्लाइड हो जाएगा। अगर मैं इसको इस डायरेक्शन में अपनी तरफ इंक्लाइन करता हूं तो इधर की तरफ स्लाइड हो जाएगा। इस डायरेक्शन में इंक्लाइन करता हूं तो इधर स्लाइड हो जाएगा। ऐसे ही ऐसे लाइन आएगी एक, सब डायरेक्शन में क्या आएगी, एक एक लाइन आएगी, ऐसे ऐसे लाइन आएगी, ऐसे ऐसे लाइन आएगी, जहाँ से इंक्लाइंड होगा, जहाँ से ये क्या होगा, स्लाइड होना स्टार्ट होगा, ठीक है। और वो जो पूरा कोन बनेगा, वो जो पूरा कोन बनेगा, एक रीजन बनेगा, ठीक है, उसको मैं क्या बोल रहा हूँ, कोन ऑफ फ्रिक्शन बोल रहा हूँ। उसको क्या बोल रहे हैं, कोन ऑफ फ्रिक्शन बोल रहे हैं, ठीक है। ये देखो ध्यान से इधर, ये क्या होगा, इधर देखो, ये इसका पोजीशन है लास्ट, ये इसका लास्ट पोजीशन होगा कुछ इधर, ये इस तरह से, ये इधर का कुछ लास्ट पोजीशन होगा ऐसे, ये बीच में दिस, ये जो बनेगा ना पूरा, ये, ये पूरा कोन बनेगा डियर एक, ये यही पूरा क्या है, यही एक कोन ऑफ फ्रिक्शन है, यही क्या है, कोन ऑफ फ्रिक्शन, यही क्या है, cone of friction. Cone of friction क्या है, ये एक वो रीजन बनेगा, ये वो रीजन बनेगा जिसमें बॉडी स्टैटिक कंडीशन में रहेगी। जैसे ही आप इसके बाहर लेके जाओगे तो बॉडी का मोशन स्टार्ट हो जाएगा, बॉडी का क्या स्टार्ट हो जाएगा, मोशन स्टार्ट हो जाएगा बॉडी का।
भाई ये बात समझ आई सबको कि नहीं आई? बोलो, समझ नहीं आई तो बोलो, मैं दूसरा एग्जांपल लेता हूँ फिर। ठीक है, मैं कोई बॉडी ढूंढ रहा हूँ, अगर मेरे को मिल जाए ना यहाँ पे। ये बात समझ आई सबको? यस और नो बता देना। देखो अच्छा इस तरह समझो, ये सरफेस के ऊपर मैंने प्लेस किया है इसको ऐसे, ये ये ऐसे लगाया हुआ है इसके ऊपर सर्फ, ठीक है, ये इसके ऊपर मैंने ये स्टिक लगा दिया ऐसे सपोज, ये ठीक है, ये स्टिक लगा दिया ऐसे दिस. अब जब मैं इसको इंक्लाइन करूँगा, ध्यान से देखना, ये इंक्लाइन किया मैंने इधर की तरफ, इधर गिर जाएगा, जहाँ पे ये गिरेगा तो वहाँ पे एक ये बन गया ना इधर, ठीक है। पहले ये वर्टिकल था, पहले ये वर्टिकल था तो ये वर्टिकल दिखा दिया ना मैंने आपको, ये वर्टिकल था, पहले वर्टिकल दिखा दिया। अब जब इंक्लाइन किया तो जहाँ पे जस्ट मोशन स्टार्ट होगा वहाँ पे मैंने ये आपको ये दिखा दिया, ये दिखा दिया वहाँ पे, है ना, और वहाँ पे दिखा दिया। और ऐसे ही मैं इस डायरेक्शन में करूँगा तो इधर होगा, ऐसे इस डायरेक्शन में करूँगा तो ये इधर जाएगा, ठीक है। ऐसे ही मैं इसको इस डायरेक्शन में करूँगा, मैं आपको व्हाइट बैकग्राउंड पे दिखाता हूँ, ये आपको अच्छे से दिखेगा। एक मिनट दो मेरे को, ये मैं आपको व्हाइट व्हाइट बैकग्राउंड पे दिखाता हूँ। ये देखो इधर, अब देखो ये ऐसे लगा हुआ है, ठीक है, ऐसे लगा हुआ है। ये मैंने इधर इंक्लाइन किया, यहाँ पे मोशन होना स्टार्ट हुआ, ये ऐसे आ गया, ठीक है। ये था इस दिस, ये स्टार्टिंग में ये वर्टिकल लाइन है ऐसे। अब मैं इसको ऐसे इंक्लाइन कर रहा हूँ, कुछ इंक्लिनेशन के बाद ये ये क्या हो जाएगा, मोशन में आना स्टार्ट हो जाएगा ना, तो वो वाला पार्ट ये रहा इधर, ठीक है। ऐसे ही मैं इसको इधर इंक्लाइन करूँगा तो इधर भी ये कुछ मोशन में आना स्टार्ट हो जाएगा, ये हो गया। और ऐसे ही इधर किया, इधर किया, सारे एंगल पे किया, इधर की साइड किया, इधर की साइड किया, इधर की साइड किया, ऐसे ये पूरा एक कोन बन गया ना, ये पूरा कोन बन गया। जहाँ तक बॉडी स्टैटिक कंडीशन में है, इस कोन से ज्यादा अगर आप एंगल करोगे तो बॉडी स्लिप हो जाएगी एकदम से। ये पूरा कोन बन जाएगा, ये पूरा क्या बन जाएगा, कोन बन जाएगा, पूरा कोन। इसी कोन को क्या बोल रहे हैं, कोन ऑफ फ्रिक्शन बोल रहे हैं। तो कोन ऑफ फ्रिक्शन का सिग्निफिकेंस क्या है? कोन ऑफ फ्रिक्शन का सिग्निफिकेंस ये है, जब तक जो बॉडी है वो कोन ऑफ फ्रिक्शन के अंदर है तब तक वो स्टैटिक कंडीशन में है। जैसे ही बॉडी कोन ऑफ फ्रिक्शन के बाहर गई तो बॉडी किसमें आ जाएगी, मोशन में आ जाएगी। समझ आया सबको ये बात? यस और नो बता देना भाई एक बार। बोलो भाई, सबको समझ आई ये बात? अरे यस और नो बताओ ना, नहीं समझ में आई तो मैं दोबारा ट्राई करता हूँ, ठीक है। जब तक समझ नहीं आएगी सबको जब तक बताता रहूँगा मैं भी, मैं भी डी टू पक्का। <laughs> लेकिन बताओ तो आप पहले यस और नो तो बताओ।
ओके ठीक है, चलो वेरी गुड। ओके, तो कोन ऑफ फ्रिक्शन क्या है डियर? कोन ऑफ फ्रिक्शन है वो कोन बनेगा, ठीक है, ये वो कोन बनेगा जहाँ तक बॉडी किसमें रहेगी, स्टैटिक कंडीशन में रहेगी, खुद के वेट से स्लाइड नहीं होगी, मोशन में नहीं आएगी, ठीक है। सो दोबारा चलते हैं अपने ब्लैक पे, ये है भाई पार्ट, ठीक है, चलो ओके, ये होगी बात किसकी, कोन ऑफ फ्रिक्शन की। तो इसको बारे में अगर कुछ लिखना होगा, सो कोन ऑफ फ्रिक्शन क्या है? So cone of friction, cone of friction is a region, is a region where, where body is in static condition, body is in static condition, static condition, okay, and outer this region, जैसे ही आप इस एंगल को क्रॉस करते हो भाई, ये भी इधर भी अल्फा बनाएगा, ये इधर भी अल्फा बनाएगा, okay, outer this region, this region body will start to slide, body will start to slide. कोई इस पे लेकिन एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा है, बॉडी स्लाइड करना स्टार्ट करेगा, बट क्यों? Due to its on, due to its, due to its own weight, अपने ही वेट से, ठीक है, क्योंकि आप इंक्लाइन कर रहे हो ना उसको, तो एमजी का कंपोनेंट आएगा ना। आप इसको क्या कर रहे हो, यहाँ पे रखी हुई थी ये बॉडी, अब इसको आपने इसको ऐसे इंक्लाइन कर दिया, अब एक पार्ट टाइम पे जाके तो स्लाइड करेगा ना ये, अपने ही वेट की वजह से तो जा रहा है नीचे, कोई इस पे एक्सटर्नल फोर्स थोड़ी लगा। तो जो इसका वेट का कंपोनेंट होगा ना, एमजी साइन अल्फा, यही तो लेके जाएगा इसको। ये अगर अल्फा है, इंक्लाइन करोगे तो ये नीचे लेके जाएगा ना। ये क्या था, ये तो एमजी साइन अल्फा है, तो एमजी साइन अल्फा, तो वेट का जो ये वाला कंपोनेंट है यही तो इसको स्लाइड करवाएगा। ओके, तो ये वेट का जो कंपोनेंट है यही क्या कराएगा, इसको स्लाइड कराएगा, ठीक है। तो ये सरफेस पे अगर ये रखा हुआ है तो यहाँ तक ऐसे ही सब डायरेक्शन में अगर मैं इसको, सब डायरेक्शन में अगर मैं इसको मूव करा दूँ तो ये पूरा कोन बनेगा, ऐसे ये पूरा एक ऐसा कोन बनेगा, ये कोन बनेगा। इस कोन को क्या बोल रहे हैं, इस कोन को बोल रहे हैं कोन ऑफ फ्रिक्शन, ठीक है। इस कोन को क्या बोल रहे हैं, कोन ऑफ फ्रिक्शन बोल रहे हैं, ठीक है, क्लियर। चलो ठीक है, ठीक है भाई, वेरी गुड। और क्या रह गया, और क्या रह गया फ्रिक्शन में, देख लेते हैं जल्दी से, और क्या कराना है, ठीक है। एक दो अच्छे अच्छे केस तो करवाने ही है, थियरी वाले पार्ट में देख रहा हूँ, और क्या रह गया है।
कंप्लीट ही है। कंप्लीट ही है। देखो भाई ध्यान रखना, कभी कंफ्यूज नहीं होना, मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे बता रहे हैं ना, आज भी क्वेश्चन आया था फ्रिक्शन का, उसमें ऑप्शन में था लिमिट, लिमिटिंग फ्रिक्शन क्या होता है? Limiting friction, limiting friction dear friction का मैक्सिमम वैल्यू है, ठीक है। लिमिटिंग फ्रिक्शन क्या है? फ्रिक्शन का मैक्स, वो मैक्सिमम वैल्यू है जो टू सरफेसेस के बीच में एक्ट कर सकता है। और लिमिटिंग फ्रिक्शन का मैग्नीट्यूड कितना होगा? म्यू टाइम्स एन। लिख लेना चाहे अलग से नोट बना के, ठीक है। Limiting friction is the maximum value of friction between two surfaces, और उसका मैग्नीट्यूड क्या होगा? म्यू टाइम्स एन, ठीक है। चलो अच्छा, एक दो केस करते हैं क्वेश्चन है भाई, सब लोग ठीक है कॉपी पेन लेके बैठ जाओ और आंसर करेंगे अब सब, सब आंसर करेंगे, भी मजा आएगा। देखो यहाँ पे एक दो अच्छे अच्छे केस लेके आता हूँ आपके सामने ना, अच्छे अच्छे केसेस लेके आता हूँ। हम्म, चलो एक सिंपल केस लेते हैं पहले। अच्छा ये केस मैं इसलिए ले रहा हूँ सो डैट आपका ना, आपका थोड़ा सा ना चले दिमाग खुले। ये नहीं है कि simple simple question one liner हो गए ठीक है चलिए काम, वो तो ठीक है, वो तो कर ही लोगे, डायरेक्ट नोट से हो जाएँगे। थोड़ा सा दिमाग भी चलना चाहिए, इसलिए मैं ये क्वेश्चन लेके आ रहा हूँ यहाँ पे, देखना मैं ध्यान से बिल्कुल। पढ़ाई का मतलब क्या है? पढ़ाई का मतलब ये थोड़ी है कि आपने चार फॉर्मूले रट लिए, ठीक है, और होगी पढ़ाई। पढ़ाई का मतलब, पढ़ाई करने का मतलब यही तो है ना, थोड़ा सा माइंड खुले, ठीक है, थोड़ा सा सोचना पड़े चीजों के बारे में, वही तो मतलब है ना। तो चार लाइन रट के गए इधर से उधर जाके लिख दी, तो वो थोड़ी पढ़ाई हुई। ओके, मैक्सिमम यही हो रहा है लेकिन आजकल, ठीक है, इट इज अनफॉर्चुनेट, कोई बात नहीं, लेकिन आप लोग ही चेंज करोगे इसको। चलो भाई, तो क्या बोल रहे हैं? तो बोलते हैं कि ये बॉडी है भाई, हॉरिजॉन्टल सरफेस पे बॉडी को रखा हुआ है, इस बॉडी पे इधर से ये फोर्स लगा, कितना? बॉडी पे इधर से फोर्स लगा थर्टी न्यूटन का, कितना लगा? थर्टी न्यूटन। बॉडी पे फोर्स लगा थर्टी न्यूटन का लगा, ठीक है। बॉडी का खुद का मास कितना है भाई? बॉडी का जो मास है डियर, या बॉडी का वेट बता रहा हूँ मैं डायरेक्ट, जो बॉडी का वेट है डब्ल्यू, जो बॉडी का वेट है इट इज फिफ्टी न्यूटन। बॉडी का वेट कितना है? फिफ्टी न्यूटन, ओके। और हंड्रेड न्यूटन ले लो, चलो बॉडी का वेट कितना है? हंड्रेड न्यूटन, बॉडी का वेट है हंड्रेड न्यूटन। और जो कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है ना यहाँ पे, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन का वैल्यू कितना है? जीरो पॉइंट फोर है, जीरो पॉइंट फोर।
ठीक है, अब देखना मजा आने वाला है यहाँ पे, अब मजा आएगा भाई। बॉडी के ऊपर एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है 30 न्यूटन का, फ्रिक्शन है दोनों सरफेसेस के बीच में 0.4, और जो बॉडी का वेट है वो है 100 न्यूटन का। अब बॉडी के ऊपर एक और फोर्स लगाया डियर, एक और फोर्स लगाया इस तरह से, perpendicular to plane, perpendicular to plane body के ऊपर डियर फोर्स लगाया है, कितना लगाया, 40 न्यूटन का। 40 न्यूटन का फोर्स लगाया है परपेंडिकुलर टू प्लेन बॉडी के ऊपर। अब आपको बताना है कि फ्रिक्शन फोर्स कितना होगा, अब आपको बताना है कि फ्रिक्शन फोर्स कितना होगा यहाँ पे, ये अब आपको बताना है फ्रिक्शन फोर्स कितना होगा। चलो भाई टाइम दे रहा हूँ, सोचो अच्छे से सोचो क्या करना है। क्वेश्चन बड़ा सिंपल है, ये कर चुके हैं हम पहले, बट यहाँ पे एक मैंने एक्स्ट्रा फोर्स और लगा दिया है, इसके बारे में आप सोचो। 2 मिनट का टाइम दे रहा हूँ मैं आप लोगों को, ठीक है, इसके लिए 2 मिनट का मैं टाइम दे रहा हूँ, इसके बारे में आप सोचो, और टाइमर भी लगा के दूँगा, ऐसा नहीं होगा ना कोई बेईमानी नहीं होगी, 2 मिनट है तो 2 ही मिनट का टाइम मिलेगा। चलो भाई 2 मिनट्स टाइम स्टार्ट्स। ओके, कोई आंसर आ चुका है कि एसके का आंसर आया है, एंड द आंसर इज 24। दोबारा चेक करो भाई, check again, 24 is not the correct answer. Dear, 24 is not the correct answer.
टाइम कम, टाइम कंप्लीट हो गया, घंटी बज गई भाई। <laughs> सबसे पहले आप मेरे को ये बताओ, अंडर these forces, सबसे पहले ये बताओगे अंडर these forces क्या आपकी बॉडी स्टैटिक कंडीशन में है? बॉडी क्या स्टैटिक कंडीशन में है या काइनेटिक कंडीशन में है? भाई बॉडी रुकी हुई है या चल रही है मोशन में है, ये बताना जरा भाई। सब लोग, आ, सब लोग रिप्लाई करेंगे। क्या लग रहा है आपको देख के, बॉडी स्टैटिक है या काइनेटिक है? जल्दी बोलो भाई, सब लोग आंसर करो, स्टैटिक की काइनेटिक? स्टैटिक की काइनेटिक? कैसे पता चलेगा स्टैटिक है या काइनेटिक है? अगर बॉडी के ऊपर लगने वाला एक्सटर्नल फोर्स मैक्सिमम फ्रिक्शन से ज्यादा है तो मतलब बॉडी मोशन में है, और बॉडी के ऊपर लगने वाला एक्सटर्नल फोर्स अगर मैक्सिमम फ्रिक्शन से कम है, अगर बॉडी के ऊपर लगने वाले एक्सटर्नल फोर्स का वैल्यू मैक्सिमम फ्रिक्शन की वैल्यू से कम है तो बॉडी स्टैटिक कंडीशन में होगी ना, ऑब्वियसली बात है। तो मैक्सिमम फ्रिक्शन कितना हो सकता है बॉडी के ऊपर भाई? मैक्सिमम और लिमिटिंग फ्रिक्शन, लिमिटिंग फ्रिक्शन कितना है? म्यू टाइम्स एन। यहाँ पे म्यू एस और म्यू एन का वैल्यू तो एक ही अलग अलग दिया हुआ ही नहीं है, तो यही कंसीडर करेंगे। तो कितना हो जाएगा भाई? 0.4 इंटू एन। एन कितना है? अरे बॉडी का वेट कितना है? 100 न्यूटन। बॉडी का वेट कितना है? 100 न्यूटन। 100 न्यूटन किधर एक्ट करेगा? बॉडी का वेट तो डाउनवर्ड आएगा ना ऐसे 100, और नॉर्मल रिएक्शन किधर जाएगा? नॉर्मल रिएक्शन अपवर्ड जाएगा। अब ये काम तो हम बचपन से करते आ रहे हैं। एन तो किसके इक्वल होगा? 100 के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? इंटू 0.4 इंटू 100। तो फ्रिक्शन का मैक्सिमम वैल्यू कितना होगा? 40 न्यूटन। ठीक है, फ्रिक्शन का मैक्सिमम वैल्यू कितना होगा भाई यहाँ पे? 40 न्यूटन होगा। ठीक है, लेकिन बॉडी के ऊपर एक्सटर्नल फोर्स कितना एक्ट कर रहा है? बॉडी के ऊपर एक्सटर्नल फोर्स, फैजान बोल रहे हैं स्टैटिक, स्टैटिक के स्टैटिक नहीं होगा ये। बॉडी के ऊपर एक्सटर्नल फोर्स कितना एक्ट कर रहा है भाई? इधर से 30 न्यूटन है और परपेंडिकुलर टू द बोर्ड ऐसे, ये 40 न्यूटन ऐसे लग रहा है, 30 ऐसे लग रहा है, 40 ऐसे लग रहा है। समझ नहीं आया? अभी समझाता है, देख ध्यान से देखना भाई। ठीक है, अगर मैं क्या करता हूं, कोई भी एक बॉडी लेके ब्लॉक ले लेता हूं, इधर देखो ये रखा है सरफेस के ऊपर, देखो भाई ये सरफेस के ऊपर रखा है। ठीक है, अब इसके ऊपर क्या दिखाया मैंने, इधर से कितना लगा 30 न्यूटन, तो ये लगा, ये 30 न्यूटन है ना, ये 30 न्यूटन है। ठीक है, इसका वेट लगेगा डाउनवर्ड 100, ये लगा 30 न्यूटन। 40 कैसे लगा? 40 तो ऐसे लगा इधर सामने से, परपेंडिकुलर टू द बोर्ड बताया ना मैंने, ये लगा 40 न्यूटन डियर, ये लगा 30 न्यूटन। तो बॉडी के ऊपर नेट कितना फोर्स लगा एक्सटर्नल, इधर से 30 लगा, इधर से 40 लगा, तो बॉडी के ऊपर नेट फोर्स कितना लग रहा है रिजल्टेंट, ठीक है भाई, इधर से लग रहा है, इधर से लग रहा है बॉडी के ऊपर 30 न्यूटन का फोर्स, और इधर से लग रहा है बॉडी के ऊपर, that is perpendicular to board बना रहा हूं ये वाला, कितना लग रहा है ये 40 न्यूटन का, कितना लग रहा है 40 न्यूटन, ये 40 न्यूटन है, ठीक है, ये 40 न्यूटन है भाई, ये वाला, ये 40 न्यूटन है, ओके, इधर लग रहा है ये 30 न्यूटन, तो रिजल्टेंट किधर आएगा, रिजल्टेंट, रिजल्टेंट तो इधर की तरफ आएगा ना, ये आएगा रिजल्टेंट, और ये कितना होगा अंडर रूट 30 का स्क्वायर प्लस 40 का स्क्वायर। ये तो आप जानते हो टू परपेंडिकुलर फोर्सेस का रिजल्टेंट कैसे निकालते हैं, पैरेललोग्राम लो फोर्सेस तो कर चुके हैं हम लोग। कितना आएगा रिजल्टेंट, रिजल्टेंट आएगा डियर यहाँ पे that is P, P क्या है यहाँ पे, पी मैं बोल रहा हूं that is जो रिजल्टेंट फोर्स है, जो बॉडी के ऊपर नेट फोर्स एक्ट कर रहा है एक्सटर्नली, जो एक्सटर्नल फोर्स एक्ट कर रहा है नेट, वो कितना है, इट इज 50 न्यूटन, ये हो गया इट इज 50 न्यूटन। फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू 40 न्यूटन, बॉडी के ऊपर जो नेट फोर्स एक्ट कर रहा है एक्सटर्नल वो कितना है 50 न्यूटन, तो बॉडी किसमें होगी, चेक कर लो, external force is greater than mu into N है डियर, ये कंडीशन पढ़ी थी है कि नहीं पढ़ी थी, तो बॉडी तो मोशन में आ जाएगी, बॉडी आ जाएगी मोशन में, <laughs> काइनेटिक आ गया। और अगर बॉडी मोशन में आ गई डियर, बॉडी मोशन में आ गई तो फिर फ्रिक्शन फोर्स का वैल्यू कितना होता है, म्यू के इंटू एन होता है कि नहीं होता है, और यहाँ पे म्यू के और म्यू एस तो सेम ही है, तो म्यू इंटू एन, तो 40 न्यूटन ही आंसर हो जाएगा इसका भाई, 40 न्यूटन आंसर हो जाएगा। फ्रिक्शन फोर्स का वैल्यू कितना है यहाँ पे 40 न्यूटन ही है, ठीक है। अब इधर से एक बात और समझो कि बॉडी किधर की तरफ चलेगी, देखो बॉडी हमेशा किधर की तरफ मूव करती है, जिधर उसके ऊपर नेट फोर्स लग रहा है, जिस डायरेक्शन में। अब 30 तो इसके ऊपर ऐसे लग रहा था, अच्छा ये आपको दिख नहीं रहा होगा, ठीक है, ये देखो, ये देखो 30 तो मैंने ऐसे लगाया था यहाँ से, ये तो लगा 30, ये लगा 40, ठीक है, ये सामने से लगा, इधर देखो ये सामने से लगेगा, यहाँ से देखो ये सामने से लगेगा 40 इधर से, ठीक है, इधर से लगा 40 और इधर से लगा 30, तो बॉडी किधर जाएगी, इधर 30 है इधर 40 है, तो बॉडी तो रिजल्टेंट की तरफ जाएगी ना, इधर की तरफ, बॉडी कुछ इधर की तरफ जाएगी बीच में, ठीक है, 50 न्यूटन इधर लगेगा, बॉडी इधर की तरफ मोशन में आएगी, तो फ्रिक्शन किधर आएगा, फ्रिक्शन इसके अपोजिट आएगा, मोशन के अपोजिट, ठीक है। यहाँ पे आप फ्रिक्शन दिखा नहीं पाओगे फ्रिक्शन के डायरेक्शन, इसलिए मैंने यहाँ पे फ्रिक्शन का डायरेक्शन नहीं दिखाया है, आप यहाँ पे दिखा ही नहीं पाओगे फ्रिक्शन का डायरेक्शन डियर, क्योंकि बॉडी जाएगी रिजल्टेंट की तरफ, ऐसे जाएगी, ठीक है, इधर 30 था इधर 40 है, तो बॉडी जाएगी रिजल्टेंट की तरफ, 50 की तरफ, इधर कहीं बीच में, और फ्रिक्शन आएगा अपोजिट, इसके अपोजिट, मोशन के अपोजिट, मोशन होगा रिजल्टेंट की तरफ, लेकिन फ्रिक्शन होगा कितना ये हम निकाल सकते हैं, कितना होगा, 40 न्यूटन होगा भाई। अगर बॉडी काइनेटिक कंडीशन में है, अगर बॉडी मोशन में है, तो फ्रिक्शन का वैल्यू कितना होगा, that is mu into N ही रहेगा हमेशा, और ये कांस्टेंट रहेगा। भाई ये बात सबको समझ में आई कि नहीं आई? इसमें किसी को डाउट हो, कोई क्वेरी हो, कुछ नहीं समझ में आया तो बोलो। हो गया? अच्छा एक बात और बताओ, बस इसी क्वेश्चन में पूछ रहा हूं। सपोज ये 30 और 40 न्यूटन अगर फोर्स नहीं है, सपोज, सपोज कुछ फोर्स है यहाँ पे 30 की जगह कुछ और है, 40 की जगह कुछ और है, और जब मैं रिजल्टेंट फाइंड करूंगा यहाँ पे, सपोज मैं बोल रहा हूं कि रिजल्टेंट मेरा कितना आएगा, 30 न्यूटन आया, रिजल्टेंट कितना है 30, सपोज रिजल्टेंट 30 आया, अब फ्रिक्शन का वैल्यू कितना होगा भाई? अब फ्रिक्शन का वैल्यू क्या 40 रहेगा? हम्म, बोलो, क्या फ्रिक्शन का वैल्यू 40 ही रहेगा, फ्रिक्शन फोर्स का वैल्यू, या चेंज होगा? अगर रिजल्टेंट फोर्स 50 की जगह 30 होता तो देखो, या तो मेरे को ये बताओ, या तो ये लिख दो कि सर समझ नहीं आ रहा है, ठीक है, मैं दूसरे तरीके से ट्राई करूंगा फिर भी समझ नहीं आएगा, मैं दूसरे, दूसरा फैकल्टी आ जाएगा, या फिर आंसर करो जो मैं पूछ रहा हूं, गलती करो लेकिन ट्राई तो करो। हर्षित का आंसर आया फिर 30 होगा, ओके, और कोई चेंज, ठीक है, और कोई? बस दो ही आंसर, दो ही लोग देख रहे हैं क्या बस क्लास को? अरे अगर नेट फोर्स डियर, अगर एक्सटर्नल फोर्स, अगर एक्सटर्नल फोर्स बॉडी के ऊपर 30 न्यूटन है और फ्रिक्शन का मैक्सिमम वैल्यू 40 न्यूटन है, तो फिर तो फ्रिक्शन कितना होगा? फिर तो फ्रिक्शन 30 के ही तो इक्वल होगा, फिर तो बॉडी स्टैटिक कंडीशन में हो जाएगी ना। क्या कर रहे हो? अगर म्यू एस इंटू एन का वैल्यू कितना है यहाँ पे 40 न्यूटन, एक्सटर्नल फोर्स कितना है बॉडी पे? थर्टी न्यूटन। तो बॉडी तो स्टैटिक कंडीशन में है, अगर बॉडी स्टैटिक कंडीशन में है उस टाइम पे तो फ्रिक्शन फोर्स किसके इक्वल होगा? पी के ही तो इक्वल होगा फिर, जितना एक्सटर्नल फोर्स लगा हुआ है। तो थर्टी न्यूटन तो होगा आंसर। सही बताया हर्षित ने, बिल्कुल हर्षित ने बिल्कुल सही बोला है। इस कंडीशन में जो फ्रिक्शन होगा वो थर्टी न्यूटन होगा, ठीक है। समझ आ रहा है ना सबको? चलो ठीक है, सब लोग बोल रहे हैं। एक और केस देखते हैं भाई, आओ चलो, समझ अगर आ ही रहा है तो एक और केस देखते हैं। इस बार सबको आंसर करना है भाई, सब ट्राई करो। चाहे अच्छा स्टार्टिंग में जब आप क्वेश्चन करोगे ना, आपको ये नहीं देखना है अरे इस क्वेश्चन में तो इतना टाइम लग गया, एग्जाम में तो 120 क्वेश्चन के लिए सिर्फ मेरे को इतना ही टाइम मिलेगा। स्टार्टिंग में जितना टाइम लग रहा है लगने दो। स्टार्टिंग में जरूरी है कि क्वेश्चन सॉल्व हो, आंसर आए। एक बार क्वेश्चन सॉल्व होने स्टार्ट हो गए उसके बाद स्पीड बन जाएगी, स्पीड की प्रॉब्लम मत लो, ठीक है। पहले लेकिन जरूरी क्या है, पहले सोचो थोड़ा क्वेश्चन के बारे में। ऐसा नहीं है क्वेश्चन रीड करा यार समझ नहीं आया डायरेक्ट सॉल्यूशन पे चले गए, आपका दिमाग तो चला ही नहीं, आपने तो सॉल्यूशन देख लिया डायरेक्ट, और सॉल्यूशन देख के आपको लगेगा अरे ये तो बड़ा सिंपल था। ये नहीं करना है, क्वेश्चन को रीड करो, उसको थोड़ा टाइम दो, पांच मिनट दस मिनट पंद्रह मिनट लग रहे हैं दे दो। जब आप सोचोगे तो थोड़ा दिमाग चलेगा, वो जरूरी है, पहले दिमाग चलना जरूरी है। चलो भाई, ये इस बार वर्टिकल सरफेस पे लगा हुआ है ब्लॉक, इस तरह से वर्टिकल सरफेस पे इस तरह से ब्लॉक लगा हुआ है, मजा आएगा सोचोगे तो। ओके, अब डियर यहाँ पे जो इसका वेट है, अगेन वेट ये एक्ट कर रहा है डाउनवर्ड, डाउनवर्ड ही करेगा तो ऑब्वियसली। कितना है? हंड्रेड न्यूटन का है। कितना है? हंड्रेड न्यूटन, ठीक, हंड्रेड न्यूटन का लगा हुआ है। अगेन इधर से डियर एक फोर्स लग रहा है, ये जो सरफेस है सरफेस के परपेंडिकुलर इस ब्लॉक को यहाँ पे रोकने के लिए, इस ब्लॉक को यहाँ पे रोकने के लिए डियर ये फोर्स लगा हुआ है फोर्टी न्यूटन, फोर्टी न्यूटन का, फोर्टी न्यूटन का लगा हुआ है, ठीक है। एक और फोर्स लगा हुआ है परपेंडिकुलर टू प्लेन, और जो परपेंडिकुलर टू प्लेन लगा हुआ है ये थर्टी न्यूटन का लगा, थर्टी न्यूटन का लगा हुआ है। और जो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है between the surfaces, coefficient of friction between the surfaces mu is equals to 0.35।
ये दिख रहा है कलर? चलो, mu equals to 0.35। Again dear, you need to tell what is the friction force between the surfaces. Surfaces के बीच में, इन सरफेसेस के बीच में यहाँ पे फ्रिक्शन फोर्स कितना होगा, फ्रिक्शन फोर्स का वैल्यू कितना होगा, ये बताना है। अगेन, अगेन मैं आपको दो मिनट का टाइम दूँगा, वो भी टाइमर लगा के। कहा गई मेरी घड़ी? ये रही घड़ी। टाइमर लगा के भाई दो मिनट का टाइम मिलेगा आपको अगेन इसको सॉल्व करने के लिए। इसको सॉल्व करो और आंसर करेंगे सब लोग इस बार। चलो मैं तीन मिनट का दे देता हूं इस बार, थ्री मिनट्स का टाइम है, ठीक है, सब लोगों को सॉल्व करना है। लेकिन चलो भाई टाइम ओवर है। आंसर नहीं आया लेकिन किसी का भी। किसी का भी आंसर नहीं आया है। फोर्टीन आया हर्षित का। नहीं फोर्टीन नहीं है। देखो भाई, इसको समझो पहले ना। इसको पहले समझना है, उसके बाद करेंगे। ठीक है, इसको समझो पहले। देखो भाई, ये क्या है? ये सपोज़ सरफेस है, या यहीं पे अगर मैं लगाऊँ, यार यहाँ पे चल जाएगा। सपोज़ ये सरफेस है, ये सरफेस पे ये ब्लॉक ऐसे लगा हुआ है भाई, है ना? ये कोई बॉडी है जो ब्लॉक आपको दिखाया हुआ है, इसका वेट कितना है? हंड्रेड न्यूटन जो डाउनवर्ड है तो वेट तो इसको नीचे लेके जाएगा, वेट इसको नीचे लेके जाएगा, ये सरफेस पे ऐसे लगा हुआ है, वेट इसको नीचे लेके जाएगा। फोर्टी न्यूटन ये लगा हुआ है वॉल के अगेंस्ट, ये पीछे वॉल है, सपोज़ मेरा हाथ वॉल है, वॉल के अगेंस्ट लगा हुआ है फोर्टी न्यूटन, फोर्टी न्यूटन इसको यहीं पे रोक के रखेगा, ये लगा हुआ है फोर्टी न्यूटन, सामने से देख लो, ये ऐसे लगा हुआ है फोर्टी न्यूटन वाले, हंड्रेड न्यूटन नीचे की तरफ़ लगा हुआ है, forty newton against the wall लगा हुआ है, और थर्टी न्यूटन कैसे लगाया अब? थर्टी न्यूटन लगाया इधर साइड से, थर्टी न्यूटन लगाया इधर साइड से, समझ रहे हो? इसको ऐसे देखो, ये है ऐसे, हंड्रेड न्यूटन तो लगा हुआ है नीचे की तरफ़ जो इसको नीचे लेके जाएगा, फोर्टी न्यूटन ये लगा हुआ है जो मेरी फिंगर है, सामने से आपको देख पा रहे हो, ये ये है फोर्टी न्यूटन जा रहा है, ये लग रहा है फोर्टी न्यूटन, और थर्टी न्यूटन लग रहा है डियर इधर से, ये थर्टी न्यूटन है ये वाला इधर देखो, तो हंड्रेड न्यूटन इसको नीचे लेके जाएगा, थर्टी न्यूटन इसको इधर लेके जाएगा, तो रिजल्टेंट मोशन किधर आएगा इसका? मोशन तो ऐसे होगा ना, ऐसे देखो ध्यान से दोबारा देखो, थर्टी न्यू हंड्रेड न्यूटन इसको नीचे लेके आने की कोशिश करेगा, थर्टी न्यूटन इसको इधर की साइड ले जाने की कोशिश करेगा, तो रिजल्टेंट किधर आएगा? रिजल्टेंट तो इसका इधर की तरफ़ आएगा ना। फोर्टी न्यूटन तो वॉल के अगेंस्ट है बस, फोर्टी न्यूटन तो बॉडी को वहीं पे हेल्ड करने का ट्राई करेगा, फोर्टी न्यूटन क्या बॉडी को मोशन में लेके आने का ट्राई करेगा क्या? फोर्टी न्यूटन बॉडी को मोशन में लाने का ट्राई नहीं करेगा, फोर्टी न्यूटन तो वॉल के अगेंस्ट लगा हुआ है ना, समझो। तो डियर हंड्रेड न्यूटन लगा हुआ है डाउनवर्ड, हंड्रेड न्यूटन लगा हुआ है डाउनवर्ड, देखो हंड्रेड न्यूटन लगा हुआ है डाउनवर्ड। मैं वो फोर्सेस दिखा रहा हूँ जो इस बॉडी को मोशन में लाने का ट्राई करेंगे। एक तो हंड्रेड न्यूटन इसको मोशन में लाने का ट्राई करेगा और एक ये थर्टी न्यूटन इसको मोशन में लाने का ट्राई करेगा इधर, थर्टी न्यूटन। चेक कर लो, समझ पा रहे हो? ठीक है, दोबारा दिखा रहा हूँ भाई, दोबारा दिखा रहा हूँ। ये बॉडी है, हंड्रेड न्यूटन लग रहा है इसका वेट डाउनवर्ड, ये तो नीचे लेके आएगा। थर्टी न्यूटन लग रहा है इधर से ऐसे, थर्टी न्यूटन इसको इधर लेके जाएगा। हंड्रेड इधर, थर्टी इधर, तो बॉडी तो रिजल्टेंट की तरफ जाएगी। रिजल्टेंट किधर आएगा? रिजल्टेंट तो इधर आएगा ना, ये इस रिजल्टेंट को ही तो हम पी बोल रहे हैं। तो पी कितना आएगा यहाँ पे? पी आएगा अंडर रूट हंड्रेड का स्क्वायर प्लस थर्टी का स्क्वायर। ये आएगा जो बॉडी के ऊपर नेट एक्सटर्नल फोर्स एक्ट कर रहा है, जो इसको मोशन में लेके आएगा भाई। ये आएगा जो इसके ऊपर नेट एक्सटर्नल फोर्स जो इसको मोशन में लेके आएगा। ठीक है, चेक कर लो। और इसका वैल्यू कितना होगा? दैट इज वैल्यू कितना होगा इसका? Hundred square plus thirty square root one zero four point four, one zero four point four newton. ये लगा हुआ है बॉडी के ऊपर एक्सटर्नल फोर्स, ये लगा हुआ है बॉडी के ऊपर एक्सटर्नल फोर्स। फैजान बोल रहे हैं तीस कहाँ जाएगा समझ नहीं आया, वहाँ वॉल थी। हाँ देखो दोबारा देखो, कोई बात नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, दोबारा देखो, समझो। ये आपके पास ब्लॉक है भाई, ये वाला ब्लॉक है आपके पास, ये मेरा फोन है, ये ब्लॉक है, ठीक है। और ये वो जो वॉल है, सपोज ये बोर्ड वॉल है, तो ये आपका ऐसे वॉल के साथ वॉल के अगेंस्ट लगा हुआ है ब्लॉक, ठीक है। हंड्रेड न्यूटन तो इसको नीचे की तरफ लेके जाएगा ऑब्वियसली, ये समझ में आ रहा है। फोर्टी न्यूटन कैसे लगा हुआ है? फोर्टी न्यूटन तो वॉल के अगेंस्ट लगा हुआ है, फोर्टी न्यूटन ने इसको यहीं पे रोक के रखा है। क्या फोर्टी न्यूटन की वजह से ये मोशन में आएगा क्या? फोर्टी न्यूटन की वजह से ये ब्लॉक मोशन में नहीं आएगा, ठीक है। अब बात करते हैं थर्टी न्यूटन। भाई थर्टी न्यूटन कैसे लगा हुआ है? थर्टी न्यूटन कैसे लगा हुआ है? ये लगा हुआ है साइड में से, इसको समझो। ये जो ये वाली फिंगर है ना, ये थर्टी न्यूटन है। तो थर्टी न्यूटन इसको इधर की तरफ ले जाने का ट्राई करेगी ना, राइट, इधर के राइट की तरफ ले जाने का ट्राई करेगी थर्टी न्यूटन। और हंड्रेड न्यूटन इसको नीचे की तरफ लाने का ट्राई करेगा। हंड्रेड न्यूटन नीचे की तरफ लेके जाएगा, थर्टी न्यूटन राइट की तरफ लेके जाएगा। तो बॉडी किधर जाएगी? बॉडी तो रिजल्टेंट की तरफ आएगी ना, जो थर्टी और हंड्रेड के बीच में होगा कहीं पे। आई बात समझ में फैजान? फैजान जी बात समझ में आई? ओके यस। तो जो बॉडी मोशन में आएगी ना, बॉडी तो जो मोशन में आएगी उसके लिए कौन रेस्पॉन्सिबल होगा? उसके लिए तो हंड्रेड न्यूटन और थर्टी न्यूटन रेस्पॉन्सिबल होंगे। तो इनका रिजल्टेंट फाइंड करना पड़ेगा ना दोनों का, क्योंकि बॉडी तो ऑलवेज रिजल्टेंट की तरफ मूव करेगी। बॉडी किस डायरेक्शन में एक्सीलरेट करेगी? जिस डायरेक्शन में नेट फोर्स लगेगा बॉडी के ऊपर, और नेट फोर्स इधर की तरफ लगेगा, और कितना लगेगा? इतना लगेगा।
तो ये तो हो गया बॉडी के ऊपर एक्सटर्नल फोर्स। अब निकाल लेते हैं मैक्सिमम फ्रिक्शन का वैल्यू कितना होगा, म्यू इंटू एन। एन कितना है भाई, यहाँ पे एन एक्ट किधर की तरफ करेगा, एन इधर की तरफ एक्ट करेगा, normal to surface N. N यहाँ पे किसके इक्वल होगा, क्या एन 40 न्यूटन के इक्वल होगा कि नहीं होगा, चेक कर लो भाई। एन तो 40 न्यूटन होगा ना, 40 न्यूटन का ही तो फोर्स है जो बॉडी ने अब वॉल पे लगाया हुआ है। ओके, अब वॉल बॉडी के ऊपर भी कितना लगाएगा, 40 न्यूटन लगाएगा, और म्यू का वैल्यू कितना है, 0.35, सो 0.35 इंटू 40 कितना हो गया ये 40। अच्छा सॉरी, 14 जिसने बताया था भाई करेक्ट आंसर था ये, sorry I am sorry, 40 जिसने बोला, 14 जिसने बोला था करेक्ट था, बिल्कुल ठीक था, वेरी गुड। 14 न्यूटन कितना आएगा, म्यू इंटू एन 14 न्यूटन। ये 14 न्यूटन क्या आया डियर, ये आया मैक्सिमम फ्रिक्शन। 14 न्यूटन क्या आया, मैक्सिमम फ्रिक्शन है ये। बॉडी के ऊपर नेट फोर्स कितना लगा हुआ है एक्सटर्नल, 104.4, मैक्सिमम फ्रिक्शन कितना है 14, तो P का वैल्यू तो ग्रेटर देन हो गया ना म्यू इंटू एन से। अगर P का वैल्यू ग्रेटर देन है म्यू इंटू एन से तो बॉडी तो काइनेटिक कंडीशन में होगी, तो बॉडी तो मोशन में हो जाएगी। अगर बॉडी मोशन में हो गई तो फ्रिक्शन फोर्स कितना होगा फिर, फ्रिक्शन फोर्स होगा mu into N, that is 14 newton answer हो गया भाई, 14 न्यूटन आंसर हो गया। आई थिंक हर्षित ने दिया था answer correct, very good very good, Harshit का आंसर था आई थिंक ना, मैं चेक करता हूँ। यस हर्षित वेरी गुड, सही था, करेक्ट आंसर था। बोलो भाई ये बात सबको समझ में आई, क्वेश्चन सबको समझ में आया? यस और नो बता देना एक बार। किसी को कोई डाउट हो इसमें, क्वेरी हो, कुछ नहीं समझ में आया तो बोलो। समझ में आया क्वेश्चन सबको? यस और नो बताओ प्लीज। ओके ठीक है, ठीक है, थैंक you. सो भाई ये हो गया आपका यहाँ पे फ्रिक्शन हो गया है कंप्लीट। इतना जितना हमने स्टडी किया है, हमने एक लेवल ऊपर के ही क्वेश्चन यहाँ पे स्टडी किए है। अगर कभी फ्रिक्शन से कुछ टेढ़े क्वेश्चन भी आने की कोशिश होंगे तो अगर ये जितने प्रॉब्लम जिस टाइप की हमने किए, अगर इतना आप खुद से एक बार सॉल्व कर लो इन सारे क्वेश्चंस को, ठीक है, कुछ भी क्वेश्चन आ जाए फ्रिक्शन का, फिर कैसा भी आ जाए, ठीक है, वो आप इजीली उड़ा दोगे। ओके, फ्रिक्शन यहाँ पे होता है डियर इसी के साथ कंप्लीट। अब हमको स्टार्ट करना है next chapter, that is centroid और सेंटर ऑफ ग्रेविटी। ठीक है, centroid and centre of gravity वो अब हम करेंगे डियर, वो हम करेंगे, लेकिन नया चैप्टर है, न्यू क्लास से स्टार्ट करेंगे क्योंकि उसका इंट्रोडक्शन नहीं हो पाएगा और लेक्चर ओवर हो जाएगा इतने। ठीक है, नेक्स्ट क्लास से स्टार्ट करेंगे और उसका पूरा बेसिक कवर कर लेंगे वहां पे। अभी किसी को कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो, कुछ नहीं समझ में आया हो, ठीक है, तो बताओ।
टोंग वाला क्वेश्चन हर्षित यहाँ पे नहीं होगा वो वाला क्वेश्चन, ठीक है, वो क्लास में पूछना आप, कल क्लास में बात करेंगे उसका। भाई किसी को कोई डाउट हो, कुछ पूछना हो, कुछ बताना है तो प्लीज बोलो, ठीक है। माइक आप अपना ऑन करके बोल सकते हो। क्लास हम इतना ही करेंगे आज, ठीक है। चैप्टर कंप्लीट हो गया, नेक्स्ट चैप्टर न्यू क्लास से स्टार्ट करेंगे कल को।
हेलो।
यस,
सर कोई ऐसा क्वेश्चन करा था कि जिसमें मोमेंट वगैरह यूज होगी? मोमेंट का कॉन्सेप्ट यूज होगा इसमें फ्रिक्शन में?
क्या लग रहा है? मोमेंट का कॉन्सेप्ट यूज होगा, देखो कर सकते हैं, लैडर वाला प्रॉब्लम कर सकते हैं ना, ठीक है, लैडर वाला प्रॉब्लम कर सकते हैं, उसमें कहाँ गया अपना ये, ठीक है, उसमें क्या होता है मैं आपको एक आइडिया दे देता हूँ, क्वेश्चन होगा आप करके देखना, इस लेवल पे वैसे आता नहीं है ना वो क्वेश्चन, ठीक है।
यस सर। हम्म। यस सर। हम्म।
ये सपोज वॉल है और ये फ्लोर है, ठीक है, ये फ्लोर है डियर, ये फ्लोर है और ये वॉल है। तो फ्लोर और वॉल के अगेंस्ट एक लैडर लगाया हुआ है, फ्लोर और वॉल के अगेंस्ट क्या लगाया हुआ है, लैडर लगाया हुआ है, है ना। अब फ्लोर और वॉल के अगेंस्ट लैडर लगाया हुआ है। सो डियर सपोज यहाँ पे कोई लैडर पे कोई भाई साहब खड़े हुए हैं, ठीक है, या ऊपर चढ़ के जा रहे हैं, यहाँ पे रास्ते में खड़े हो गए। अब तो इनका कुछ वेट लग रहा होगा इधर डब्लू, भाई साहब का कुछ वेट एक्ट कर रहा होगा इधर डब्लू। अगर लैडर का वेट दिया है, ये क्या हो गया, thank you क्यों आ रहा है आज अपने आप, अगर लैडर का वेट दिया है तो वो भी लेंगे, नहीं लिया है तो नहीं देंगे, लेंगे, ठीक है। अब अगर ये लैडर स्लिप होगा या इसका स्लिप होने का जो टेंडेंसी होगा वो किधर की तरफ होगा, ये वाला पार्ट तो इधर जा रहा होगा, मोशन इधर हो रहा होगा, और जो टॉप वाला पार्ट है वो इसका डाउनवर्ड आ रहा होगा। ये मोशन होने का टेंडेंसी है। अब मोशन होने का टेंडेंसी ये है, तो यहाँ पे लैडर और फ्लोर के बीच में जो फ्रिक्शन आएगा वो इधर आएगा, है ना, और इधर लैडर और वॉल के बीच में जो फ्रिक्शन आएगा वो फ्रिक्शन इधर की तरफ आएगा, ये ऐसे आएगा, ओके। और जो नॉर्मल रिएक्शंस आएँगी, जो सरफेस इधर की साइड लगाएगा लैडर पे नॉर्मल रिएक्शन वो ऐसे लगाएगा, सपोज एन वन, तो इधर की साइड लगाएगा वो सरफेस ऐसे लगाएगा नॉर्मल, ये आएगा एन, ओके। तो इस टाइप का जो प्रॉब्लम होगा उसको सॉल्व करने के लिए एक तो हम फ्रिक्शन वाला कॉन्सेप्ट लगाएँगे, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डायरेक्शन में फोर्स बैलेंस कर दो। इस क्वेश्चन को करने के लिए कभी भी आपके पास ये लैडर वाला प्रॉब्लम आए, बस एक बात का ध्यान रखना है, या तो ये पॉइंट पकड़ लो, इसको बी पॉइंट बोल देता हूं मैं, या ये पॉइंट पकड़ लो, इसको मैं ए पॉइंट बोल देता हूं। इधर या तो क्या करो, या तो summation of moment about point A zero कर दो, और या क्या करो summation of moment about point B zero कर दो। इन दोनों में से कुछ भी कर दो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। है ना? क्योंकि ये जो स्लिप होगा, देखो ऐसे जाएगा ना स्लिप होके, ऐसे जाएगा स्लिप होके तो ये कुछ एंगुलर मोशन आएगा डियर इसमें। तो यहाँ पे मोमेंट्स बनेंगे फोर्सेस के। तो या तो इस पॉइंट के अबाउट आप मोमेंट का समेशन ज़ीरो कर दो या इस पॉइंट के अबाउट मोमेंट लेके ज़ीरो कर दो तो आपका क्वेश्चन ये सॉल्व हो जाएगा लैडर वाला। कैसा भी प्रॉब्लम हो लैडर का कुछ भी, ये इक्वेशन लगा देना क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा अपने। ठीक है, करके देखना एक बार, नहीं होगा तो फिर मेरे को बताना।
Yes sir thank you sir sir और बाकी एक angle of lap angle of repose ही होता है?
okay हाँ बस यही होता है angle of repose angle friction angle और angle of inclination
Angle of lap
angle of lap यहाँ पे नहीं आएगा अभी ना, ठीक है?
हम्म
एंगल ऑफ़ लैप की यहाँ पे भी कोई नीड नहीं होगी।
ओके सर ठीक है सर थैंक यू.
हाँ जी, किसी को कोई डाउट कुछ पूछना और? एनीवन नहीं? चलो फिर। फिर लेक्चर को एंड करते हैं डियर अब आप क्वेश्चन सॉल्व करना। अच्छा आज आपको वैसे मिलना था। कल मॉर्निंग में, कल मॉर्निंग में आपको इसका, आपको वर्कशीट मिल जाएगा भाई। मैकेनिक्स का वर्कशीट मिल जाएगा आपको कल मॉर्निंग में। ठीक है? तो आप क्वेश्चन सॉल्व करो आप, जितने चैप्टर्स आपको हो गए चैप्टर क्वेश्चन सॉल्व करो आप। एक हम जब कंप्लीट करेंगे तो एक बार हम पूरा डाउट सेशन ले लेंगे कंप्लीट पूरे वर्कशीट का। इतने आप साथ साथ सॉल्व करते रहो, जो सॉल्व नहीं हो रहे हैं उन पे अपना टिक लगा के रखो। एक बार लेंगे डाउट सेशन लेंगे, पूरा खत्म करेंगे उसके बाद। ओके तो कल को न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे, मिलते हैं कल। आज के लिए इतना ही। Thank you very much good night.